हमने रिवीजन सीरीज में देखा cache memory क्या होती है, कैश मैपिंग क्या होती है, डायरेक्ट मैपिंग क्या होती है। आज हम देखने वाले हैं उसके आगे के टॉपिक, जिसमें हम देखेंगे set associative, fully associative mapping के बारे में, कैश पेनल्टी क्या होती है उसके बारे में, और हम देखने वाले हैं टाइप ऑफ कैश मिसेस क्या होते हैं, वो मल्टी लेवल कैश क्या होती है, कैसे एक्सेस होती है वो, और मैग्नेटिक डिस्क के बारे में। तो चलिए आइए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। But before I start the session, आप सब लोगों को एक बार कमेंट बॉक्स में मैसेज करके मुझे बताना है कि आप लोग रेडी हैं आज के लर्निंग के लिए या नहीं। जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दो भाई कि आप लोग रेडी हैं। अच्छा, अब मैंने एक छोटा सा वीडियो डाला था आप लोगों के लिए, 10 मिनट का है, 5-7 मिनट का, आप उसको टू एक्स पे वन एक्स पे क्विकली सुन सकते हैं। 8-9 मिनट का ही है, तो आपको 5 मिनट लगेंगे। जब भी आप लोग थोड़ा सा फ्री रहें उस वीडियो को जरूर देखिएगा, जिस वीडियो में मैंने बताया है कि कोई एक ऐसा इंसिडेंट हुआ था मेरे कॉलेज टाइम पे जब मैं अपने फाइनल ईयर में था तब, जिसने मेरी पूरी GATE की प्रिपरेशन को बिल्कुल चेंज कर दिया, पूरी GATE की प्रिपरेशन को अलग ही अलग ही लेवल पे वो लेके गया। तो जल्दी से आप लोग उस वीडियो को जब भी टाइम मिले देख लीजिएगा। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करें। आ, उसके पहले एक और इंफॉर्मेशन मैं आपको दे देता हूं कि अगर आप लोगों को कोई क्वेरीज है, क्वेश्चंस हैं अपनी प्रिपरेशन से रिलेटेड, आज शाम में 8:30 PM एक सेशन होने वाला है आस्क मी एनीथिंग, जरूर देखने आइएगा, बड़ा मजा आएगा आप लोगों को। चलिए, तो डायरेक्ट मैपिंग में हमने देखा था कि डायरेक्टली मैप होते हैं अलग-अलग ब्लॉक्स अलग-अलग जगह पे। अब अगर मैपिंग जो है इस तरीके से होती है, ये 0 0 पे, 1 1 पे, 2 2 पे, 3 3 पे, फिर 4 0 पे, इस तरीके से मैपिंग हो जाती है। इसका फॉर्मूला भी हमने देखा था, हाँ हाँ बिल्कुल देखा था। क्या है फॉर्मूला? फॉर्मूला है कि मेन मेमोरी का ब्लॉक नंबर अगर गिवन है तो मॉड्यूलस लेंगे cache memory के नंबर ऑफ ब्लॉक से। 4 ब्लॉक्स हैं तो 4 से हम कितने cache memory में ब्लॉक्स हैं उससे मॉड्यूलस ले लेंगे, तो हमें पता चल जाएगा कि कोई भी मेन मेमोरी का ब्लॉक cache memory में कहां पे मैप करता है। अब इस डायरेक्ट मैपिंग में एक प्रॉब्लम होती है, वो प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि अगर इसी एग्जाम्पल में हमारा सीपीयू का रिक्वेस्ट जो आता है ऑल्टरनेट ब्लॉक्स के लिए ऐसे रिक्वेस्ट आ जाती है जो उसी जगह पे मैप होता है, जैसे कि ब्लॉक नंबर 0 और 4 यहां पे मैप होते हैं और सीपीयू रिक्वेस्ट करता है पहले कंटेंट ब्लॉक 0 का, फिर 4 का, फिर 0 का, फिर 4 का, फिर 0 का, फिर 4 का। ऐसे ऑल्टरनेट रिक्वेस्ट उन्हीं दो ब्लॉक्स की आती है जो एक ही पर्टिकुलर कैश के ब्लॉक पे मैप होते हैं। तो 0 को लेके आएंगे, यहां लाएंगे। अगर 4 की रिक्वेस्ट आई तो 0 को हटा के लेके आना पड़ेगा 4, क्योंकि दोनों यहीं पे मैप होते हैं, यहीं रखने पड़ेंगे। इस तरीके से प्रॉब्लम यह आ जाती है कि डायरेक्ट मैपिंग में इतने सारे मिस हो जाते हैं। इन मिस को कहते हैं पता है आप लोगों को क्या कहते हैं इस मिस को? कॉन्फ्लिक्ट मिस कहते हैं। तो डायरेक्ट मैपिंग में प्रॉब्लम यह आती है कि यहां पे so many conflict misses are there. तो कॉन्फ्लिक्ट मिस जो है बहुत ज्यादा है, इसकी वजह से हम क्या करेंगे, इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जाते हैं सेट एसोसिएटिव मैपिंग पे। सेट एसोसिएटिव मैपिंग में क्या होता है बेटा? सेट एसोसिएटिव मैपिंग में यह होता है कि हम हर एक पर्टिकुलर सेट पे एक से ज्यादा ब्लॉक रख सकते हैं। अगर हमने लिखा four way set associative cache, तो हम क्या करते हैं, एक सेट पे जितने भी ब्लॉक मैप होते हैं उनमें से चार ब्लॉक्स को यहां रख सकते हैं। मैपिंग की थोड़ी सी ऑर्गेनाइजेशन चेंज हो जाती है। उससे फायदा क्या है सर? उससे फायदा यह है कि जितने भी ब्लॉक यहां पे मैप होते हैं उनमें से जो जो ब्लॉक हमें रखना है वो चार ब्लॉक यहां रख सकते हैं। फोर वे सेट एसोसिएटिव में आठ ब्लॉक रख सकते हैं, कोई भी जिनकी रिक्वेस्ट सीपीयू ने अभी जनरेट की है। तो अगर एक ही जगह पे मैप होने वाले ब्लॉक्स की रिक्वेस्ट बार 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 आती है तो फिर वहां पे नंबर ऑफ मिस जो है वो रिड्यूस हो जाते हैं। पता था आपको ये कि नहीं पता था? चलिए जल्दी से बता दो कि सेट एसोसिएटिव मैपिंग में अगर हम ऐसे ब्लॉक्स को सेट्स में ऑर्गेनाइज करेंगे और हमें पता करना है कि कितने नंबर ऑफ सेट्स हैं इस पर्टिकुलर cache memory में, तो कितने सेट्स आएंगे, कैसे निकालोगे ये? Number of blocks divided by K. K is associativity. अगर फोर वे सेट एसोसिएटिव है तो फोर से डिवाइड करो, एट वे सेट एसोसिएटिव है तो एट से डिवाइड करो। इस तरीके से आप यहां पे ये चीज निकालेंगे। अच्छा, तो क्या सर इस बार मेन मेमोरी का एड्रेस फॉर्मेट बदलेगा? जी हाँ बदलेगा। सबको याद है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ कि मेन मेमोरी के एड्रेस को इस बार फिर हम कितने पार्ट में डिवाइड करेंगे? तीन। कौन कौन से? टैग, यहां पे आएगा सेट ऑफ सेट, मतलब कि cache memory का कौन सा सेट नंबर, क्योंकि मैपिंग किस पे हो रही है? सेट पे। कोई भी ब्लॉक आएगा तो एक सेट पे मैप होगा, वो इन चार जगह पे से कहीं भी रह सकता है अगर फोर वे सेट एसोसिएटिव है तो। तो उसी सेट पे आपके पास अलग-अलग ऑप्शन रहेंगे, कहीं भी आप उसे रख सकते हैं। गुड कार्तिक, नाइस। इसके अलावा सेट ऑफसेट के अलावा बाइट ऑफसेट तो है ही, जो ये बताएगा कि कौन सी पर्टिकुलर बाइट पे बाइट सीपीयू को चाहिए। अब आपको इतना पता है कि इन्हें बोलते हैं cache memory के सेट्स, इन्हें ही cache memory के इंडेक्सेस भी कहते हैं in the set associative mapping, पता है ना। और सेट ऑफसेट में कितनी बिट्स आती हैं ये डिपेंड करता है log of number of sets in cache पे।
अगर cache memory में जितने नंबर ऑफ सेट्स हैं वो पता चल जाए तो उसका लॉग निकाल लो, उतनी बिट्स आएंगी इस सेट ऑफसेट बिट पे। बट मैंने एक छोटा सा आप लोगों को ट्रिक बताया था, याद है? याद है? याद है या नहीं? यहां पे इन दोनों फील्ड को मिला के कितनी बिट्स होती हैं? लॉग ऑफ cache memory का size minus log of K, base two पे, बेस टू पे, याद है ये? बिल्कुल। Log of size of cache minus log of K, दोनों फील्ड का साइज रहेगा। तो अगर यहां पे इन दोनों फील्ड का साइज अगर डायरेक्ट मैपिंग से कंपेयर करें तो लॉग ऑफ के से कम हो जाता है, तो टैग की साइज बढ़ जाएगी। जी हां, टैग की साइज बढ़ जाएगी। कितने से? लॉग ऑफ के से बढ़ जाएगी। ठीक है, चलिए अब सेट एसोसिएटिव मैपिंग में हमने एक चीज और देखी थी कि अगर सर हम टैग्स की इंफॉर्मेशन रखना चाहें तो सर ये तो है कि इस सेट पे लेट से हम चार ब्लॉक रख सकते हैं, यहां पे अलग, यहां अलग, यहां अलग, यहां अलग, बट चारों ब्लॉक्स अलग-अलग होंगे, सेम ब्लॉक नहीं है। अगर चारों ब्लॉक अलग-अलग है तो हमें चारों ब्लॉक्स को आइडेंटिफाई करने के लिए चार टैग लगेंगे। लगे, बिल्कुल लगे, चार टैग तो लगे ही लगे सर। तो अगर चार अलग-अलग टैग लगेंगे तो इसका मतलब है कि इस सेट के लिए चार टैग, जितने ब्लॉक्स आपने यहां रखे वहां, इन इस सेट के लिए अलग से चार टैग, इस सेट के लिए अलग से चार टैग। इसका सिंपल सा मतलब है कि cache memory में जितने ब्लॉक्स आप रख सकते हो उतने ही टैग आपको रखने पड़ेंगे। यस और नो? उतने ही टैग आपको रखने पड़ेंगे। अगर ऐसा है तो टैग डायरेक्टरी साइज का फॉर्मूला बदलेगा क्या? नहीं बदलेगा। क्या होगा? Number of blocks in cache into tag plus extra bits. ये एक्स्ट्रा बिट्स क्या है सर? एक्स्ट्रा बिट्स में valid invalid bit, modified bit, replacement bit, कुछ भी जो भी होगा वो सब मिल जाएगा। वेरी गुड इवनिंग, नमस्कार, स्वागत है आप सब लोगों का। हाथ जोड़ के नंदन अभिनंदन करते हैं आप लोगों का। आप ही हमारे माई माई बाप हैं जिनकी वजह से मेरा घर चलता है। आप लोग रिजल्ट लेके आओगे तो मेरा नाम होगा। चलिए, हाँ जी, तो number of blocks in cache into tag plus extra bit same to same, but tag directory size में अंतर आ जाता है अगर वही साइज का कैश हम डायरेक्ट मैपिंग में रखें और वही साइज का कैश अगर हम सेट वे एसोसिएटिव मैपिंग में रखें। ऐसा क्यों होता है सर? क्योंकि अगर कैश का साइज फिक्स्ड है, ब्लॉक साइज फिक्स्ड है, सब कुछ फिक्स्ड है, खाली मैपिंग चेंज हुई है, तो tag in associative mapping जो साइज रहेगी वो ग्रेटर होती है डायरेक्ट मैपिंग के हिसाब से। डायरेक्ट मैपिंग में टैग में कम बिट्स होती हैं और यहां पे इस इंडेक्स फील्ड में ज्यादा बिट्स होती हैं। जैसे जैसे आप एसोसिएटिविटी डबल करते हो, एसोसिएटिविटी डबल करने में एक बिट यहां कम हो जाती है, यहां इंक्रीज हो जाती है, और डबल किया तो यहां एक बिट और कम, यहां इंक्रीज हो गई एक से। इस तरीके से आप जब एसोसिएटिविटी बढ़ाते रहते हो तो टैग की साइज इंक्रीज होती रहती है और इंडेक्स की साइज डिक्रीज होती रहती है। आई बात समझ में? इतना ठीक है। और इंडेक्स की बात करें तो index in the direct mapping is greater than index in the set associative mapping for the same cache size. अगर सेम cache का साइज है, ब्लॉक साइज भी सेम है और एसोसिएटिविटी अलग-अलग है, एड्रेस मेन मेमोरी का एड्रेस भी सेम है और एसोसिएटिविटी हम अलग-अलग रखेंगे तो इंडेक्स की साइज जो है डायरेक्ट मैपिंग में ज्यादा होती है। ठीक है, अब हमने एसोसिएटिव मैपिंग में फॉर्मूला देखा था कि किस cache memory सेट नंबर पे कोई भी मेन मेमोरी का ब्लॉक मैप होता है। तो मेन मेमोरी के ब्लॉक नंबर अगर हमें मिल जाएंगे तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे फॉर्मूला लगाएंगे। फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला है cache memory का सेट नंबर से मॉड्यूलस लेना सर। तो हम क्या करेंगे, सेट नंबर से मॉड्यूलस लेंगे। Cache memory सेट नंबर से नहीं, नहीं, cache memory में नंबर ऑफ सेट्स है, कितने नंबर ऑफ सेट्स हैं, इस तरीके से लिखना ज्यादा बेहतर होगा। Number of sets in cache, कितने नंबर ऑफ सेट्स हैं। जैसे कि इस एग्जांपल में हमने बोला कि 64 सेट्स हैं cache memory, तो 64 से आप क्या लेंगे, क्या लेंगे, मॉड्यूलस लेंगे। चलिए, अब एक सिंपल मेमोरी में चार सेट्स हैं, चार सेट, हर एक सेट पे दो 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 ब्लॉक हैं, two way set associative cache दे रखी है। तो हमारी मैपिंग क्या होगी, ब्लॉक 0 0 पे, 1 1 पे, 2 2 पे, 3 3 पे। फिर ब्लॉक 0 सेट नंबर 0 पे जाएगा, ब्लॉक नंबर 4 सेट 0 पे जाएगा, 5 यहां पे, 6 यहां पे, 7 यहां पे, 8 यहां पे, 9 यहां पे, 10 यहां पे, 11 यहां पे, 12 यहां पे, 13 यहां पे, 14 यहां पे, 15 यहां पे। तो मॉड्यूलस किससे लिया बेटा, नंबर ऑफ सेट से। चार सेट हैं तो चार से मॉड्यूलस लेंगे। आप सारी वैल्यूज को देख सकते हो, मॉड्यूलस 4 के अकॉर्डिंग अरेंज्ड है। अब टू वे सेट एसोसिएटिव में हम कह सकते हैं कि इन चार ब्लॉक्स में से कोई भी दो ब्लॉक यहां रहेंगे। कौन से वाले रहेंगे? जो सीपीयू ने अभी अभी रिक्वेस्ट की है जिनकी, वो रहेंगे, जिनकी रिक्वेस्ट नहीं हुई है वो नहीं रहेंगे, वो रिप्लेस हो जाएंगे बाद में। अनअकैडमी कॉम्बैट बेटा अभी तो नहीं आ रहा, जब आएगा तब आपको हम इन्फॉर्म कर देंगे।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं इस चीज को कि इन चार में से कोई दो ब्लॉक यहां, इन चार में से कोई दो ब्लॉक यहां, इन चार में से कोई यहां, इन चार में से कोई यहां, और इसीलिए दो ब्लॉक अलग-अलग यहां पे रहेंगे तो दो सेट के, इसी सेट के दो ब्लॉक के दो अलग-अलग टैग्स यहां पे हमें रखने पड़ेंगे। अच्छा, एक चीज और, क्या ऐसा हो सकता है कि ब्लॉक जीरो यहां भी प्रेजेंट है और यहां भी प्रेजेंट है, या ब्लॉक नंबर टू यहां भी प्रेजेंट है यहां भी प्रेजेंट है? क्या ऐसा करोगे या हो सकता है क्या? अगर हो सकता है तो किस केस में हो सकता है, मुझे बताओ जल्दी से। इज इट पॉसिबल कि एक ही ब्लॉक जो है वो दोनों जगह पे प्रेजेंट हो? इज इट पॉसिबल? क्या ये मुमकिन है? नहीं सर। क्यों? क्योंकि हम cache memory में ब्लॉक कब लाते हैं? जब कोई मिस होता है तब मेन मेमोरी से cache memory में कॉपी करते हैं। अगर ब्लॉक जीरो यहां पे ऑलरेडी है तो मिस होगा क्या? नहीं। तो अगर मिस नहीं होगा तो यहां पे जीरो लाने की जरूरत क्या है? अब आप बोलोगे सर वो एरर भी तो आ सकती है, कोई गड़बड़ भी तो हो सकती है। ये कोई GATE का एस्पिरेंट नहीं है कि सिली मिस्टेक कर दे, है ना। सरकास्टिक आंसर है बट है तो ट्रू फैक्ट है कि ये कोई GATE का एस्पिरेंट नहीं कि सिली मिस्टेक कर दे, ये कोई मिस्टेक नहीं करेगा। अगर ब्लॉक जीरो यहां ऑलरेडी है तो हिट हो जाएगा, हिट हो जाएगा तो फिर से cache memory में लाने की जरूरत नहीं है, तो फिर, तो फिर कुछ नहीं, नहीं आएगा cache memory में। एक जगह पे कोई एक यूनिक ही ब्लॉक रहेगा, दूसरी जगह पे दूसरा ब्लॉक आएगा, है ना। इसीलिए तो वो दो जगह अलग-अलग बना रखी है। अब अगर हमें एसोसिएटिव मैपिंग में हिट मिस चेक करना है तो कैसे करेंगे? पहले तो सीपीयू मेन मेमोरी का पूरा एड्रेस जनरेट करेगा और ये एड्रेस जाता है cache memory के पास। cache memory के पास एक छोटा सा हार्डवेयर होता है जिसे हम बोलते हैं Cache कंट्रोलर। ये Cache कंट्रोलर भाई साहब क्या करते हैं, इस एड्रेस को अपनी Cache की ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं, टैग, सेट और बाइट। ये सेट नंबर को उठाते हैं और इसको एक स्पेसिफिक सेट पे लेके जाते हैं। cache memory में उस सेट पे एक से ज्यादा ब्लॉक हो सकते हैं, बिल्कुल, अज्यूमिंग कि आपके पास two way set associative cache है। अगर two way set associative cache है तो एक पर्टिकुलर सेट पे कितने ब्लॉक रहेंगे? दो। दोनों में से कौन सा वाला ब्लॉक हमारा मैचिंग है हमें क्या पता, कोई भी हो सकता है। जिस सीपीयू ने, जीपीयू ने जिस एड्रेस की रिक्वेस्ट की है वो एड्रेस इस ब्लॉक पे भी आ सकता है, इस पे भी आ सकता है, हमें नहीं पता। तो हम क्या करेंगे, दोनों ब्लॉक्स के टैग्स को बाहर निकाल के और मैच कराएंगे इस टैग से। जिस भी ब्लॉक का टैग मैच, मैच हो गया बस वही हमारा हिट। तो दोनों को कंपेयर कराएंगे, दो अलग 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 कंपैरेटर लगेंगे, ठीक है। और कंपैरिजन के बाद हमें क्या मिलेगा, एक और GATE के थ्रू हम रिजल्ट ले लेंगे। अगर ये ट्रू आया मतलब ये ब्लॉक हिट हो गया, ये ट्रू आया मतलब ये ब्लॉक हिट हो गया। दोनों में से कोई भी अगर ट्रू आया तो हिट, अदरवाइज मिस।
ये कोई फनल नहीं है, हाँ क्या बोलते हैं इसको, और गेट है ये। इस तरीके से हिट मिस चेक करते हैं। याद था आप लोगों को ये कि हिट मिस कैसे चेक करते हैं? ये तब जब एड्रेस हमारे पास इस फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाएगा, है ना। तो ये जब सीपीयू का एड्रेस, मेन मेमोरी का एड्रेस सीपीयू जनरेट करेगा, cache memory के पास जाएगा, उस मेन मेमोरी एड्रेस को तीन पार्ट में डिवाइड करके मिडिल पार्ट सेट नंबर पे cache memory लेके जाएगी। उस सेट के लिए जितने भी टैग्स हैं उन सबको एक्सट्रैक्ट करके लेके आएँगे और हर एक को कंपेयर कराएँगे सीपीयू के जनरेटेड टैग से। जो टैग मैच हो गया वो हिट, अदरवाइज मिस। एक चीज और मैंने यहां बतानी है आप लोगों को कि ये दोनों फील्ड मिलके, और वो होता है मेन मेमोरी का ब्लॉक नंबर, जो मैंने सबसे पहले बताया था, दोनों ट्रू है किसके लिए, सारी मैपिंग के लिए, मेन मेमोरी का ब्लॉक नंबर और बाइट ऑफसेट। फिर मेन मेमोरी का ब्लॉक नंबर दो पार्ट में डिवाइड होता है डायरेक्ट मैपिंग के लिए। कौन कौन से दो पार्ट हैं वो? वो है टैग और cache memory का block number. Set associative mapping के लिए टैग और set offset. Number of bits vary कर सकती हैं, डिपेंड्स ऑन कि किस टाइप की मैपिंग है। ठीक है, चलिए ओके, तो अब जल्दी से ई प्रश्न वा सॉल्व कर लीजिए फटाक से और मुझे उत्तर दे दीजिए। बताओ। Very good evening Sarvadnya, very very good evening. Eight way set associative mapping है। यार सेशन को लाइक कर दो, इतने सारे लोग लाइव हैं, लाइक नहीं कर रहे, सेशन को लाइक कर दो। तो हमारे पास बिट कितनी है, बिट बाइट ऑफसेट में, सेट नंबर में, टैग में और टैग डायरेक्टरी का साइज पूछा गया है। ये तीनों चीजें फटाफट आंसर का तो कर, करो यार। इस टाइप का क्वेश्चन तो बस एक प्रैक्टिस टाइप का क्वेश्चन है।
इस बार coa से एक क्वेश्चन मुझे लगता है ऐसा आएगा जो बिल्कुल ही अनप्रिडिक्टेबल होगा कि मतलब एकदम आपके लेवल के ही ऊपर चले जाए। पता नहीं क्यों ऐसा अंदर से फील आ रहा है कि एक क्वेश्चन coa में ऐसा आएगा जो शायद बहुत ही कम लोगों से बने या किसी से ही ना बने, एकदम टफ। चलिए मेन मेमोरी के एड्रेस को आप तीन पार्ट में डिवाइड कर दो। मेन मेमोरी का एड्रेस दे रखा है 30 बिट्स का, यहां पे आएगा टैग, यहां आएगा सेट, यहां आएगा बाइट। ब्लॉक का साइज कितना? 32 बाइट्स। 32 बाइट 2 पावर 5 होता है, तो 5 बिट बाइट ऑफसेट के लिए चली गई। सेट ऑफसेट में कितनी बिट्स? इन दोनों का मिला के log of cache memory size, cache memory size कितना है? 128 के minus log of associativity 8 way 8, तो यहां से आ जाएगा कितना? 128 के के हिसाब से 17 bits minus log of 8 is 3 bits, total 14 bits. दोनों मिलके 14 बिट्स, 5 इधर गया तो 9 बचेगा यहां पे, है ना, बचा 9 बचा यहां पे, 30 में से 14 इधर गया तो 16 बिट टैग के लिए ये आ जाएगा हमारे पास आंसर। देखो जरा हुआ क्या, हो गया। चलो अभी टैग डायरेक्टरी की size bits in byte offset 5, bits in cache number 9, bits in tag 16। Tag directory की साइज क्या होती है? Number of blocks into tag. Number of blocks कितने हैं अभी डायरेक्टली तो हमें नहीं पता, बट हम बता सकते हैं, हमें निकालना पड़ेगा। Number of blocks in cache निकालो, number of blocks in cache memory अगर हम निकालेंगे तो वो आएगा total size of cache memory divided by block का size 32 byte. 2 power 17 divide by 2 power 5, answer is 2 power 12। 2 power 12 blocks हैं इनटू हर एक टैग का साइज 16 बिट का, तो ये आ जाएगा 2 पावर 12 इंटू 16 बिट्स का टैग डायरेक्टरी साइज। देखो क्वेश्चन में कोई एक्स्ट्रा बिट्स नहीं गिवन थी इसलिए इंटू 16 बिट है। अगर एक्स्ट्रा बिट्स होती तो वो एक्स्ट्रा बिट्स हम हर एक ब्लॉक के लिए स्टोर करते, 16 प्लस एक्स्ट्रा आ जाता पहले, उसके बाद 2 पावर 12, तो 2 पावर 12 और ब्रैकेट में 16 प्लस एक्स्ट्रा बिट्स याद रखोगे। चलो आगे बढ़ते हैं और ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अब ये बहुत जल्दी बन जाएगा क्योंकि इसकी ट्रिक आप लोगों को पता है।
जल्दी सॉल्व कर लो, बताओ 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 तो जल्दी, तीन सेकंड में आंसर आना चाहिए भाई। अरे इतना टाइम थोड़े ही लगता है। Width of physical address on a machine is 34 bits. Main memory का एड्रेस 34 बिट्स का। The width of tag field in a 512 kilobyte four way set associative cache is, तो टैग फील्ड का साइज कितना होगा अगर cache memory का साइज है 512 किलोबाइट, फोर वे सेट एसोसिएटिव है, तो हमें पता है कि दोनों फील्ड मिला के होता है लॉग ऑफ cache memory का size which is 512K minus log of K which is 4, log of associativity क्या आ जाएगा ये 19 माइनस 2 17, 34 में से 17 गया तो टैग का साइज हो जाएगा 17 बिट्स का। ये आंसर है आपका। बस ये बात बहुत अच्छी बात है, बहुत शानदार। चलिए फुल्ली एसोसिएटिव मैपिंग, हम जब अगर डायरेक्ट मैपिंग यूज करते हैं तो हम एक इंडेक्स पे एक ब्लॉक रखते हैं और ढेर सारे इंडेक्सेस होते हैं, उसकी वजह से हमारे पास में यहाँ पे जो टैग होता है और ब्लॉक होता है या इंडेक्स होता है, अलग-अलग बिट्स होती है, ठीक है। पर जैसे जैसे हम एसोसिएटिविटी इंक्रीज करते जाते हैं, टू वे पे गए अगर डायरेक्ट मैपिंग से, तो क्या होता है, अरेंजमेंट ऑफ द ब्लॉक्स ऐसे हो जाते हैं कि हर एक सेट पे अब दो-दो ब्लॉक हम रखने लगते हैं। उससे क्या होता है, उससे ये होता है कि नंबर ऑफ सेट्स कम हो जाते हैं, हाफ हो जाते हैं, या नंबर ऑफ इंडेक्सेस हाफ हो जाते हैं। इससे ये वाली जो बिट है, लेट्स से अगर यहाँ पे टैग में एक्स बिट्स थी और ब्लॉक में वाई बिट थी, तो उसी Cache को अगर हम टर्न आउट करें, डायरेक्ट से टू वे में कन्वर्ट कर दें, तो टैग में आ जाएगा एक बिट ज्यादा एक्स प्लस वन, और यहाँ पे सेट ऑफसेट जो है वो हो जाएगा वाई माइनस वन, एक बिट कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ सेट्स जो है ब्लॉक से डिवाइड बाय टू करके बिट्स एक से कम कर देते हैं हम यहाँ पे। जब हम फोर वे की तरफ जाते हैं तो फोर वे सेट एसोसिएटिव में सेट्स और भी कम हो जाते हैं, क्योंकि हर एक सेट पे हमारे पास चार-चार ब्लॉक रखने की पॉसिबिलिटी बन जाती है, तो नंबर ऑफ सेट्स कम हो गए, हर एक सेट पे ब्लॉक्स बढ़ गए। अब उससे क्या हुआ, टैग में अब दो बिट बढ़ जाएगी डायरेक्ट मैपिंग से, प्लस टू हो जाएगा, और सेट ऑफसेट में क्या हो जाएगा, दो बिट कम हो जाएगी। ऐसे करते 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 हम एक लेवल पे पहुँच जाते हैं जहाँ पे हमारे पास सिर्फ एक ही सेट होता है, ओनली सिंगल सेट, जीरो।
एक ही सिंगल सेट हमारे पास रहता है, एक सेट रहता है और सारे के सारे ब्लॉक्स उसी के अंदर ऑर्गेनाइज रहते हैं। अगर सेट एक ही है, log of what is one, log of one, log of something, एक ही सेट है तो नंबर ऑफ इसका अगर आप लॉग लेंगे तो आपका आंसर आएगा जीरो, एक सेट का। तो log of one base two is equal to zero, two power zero is one. तो जीरो बिट्स लगती है आपके लिए सेट ऑफसेट के लिए। तो सेट में आपके पास जीरो बिट्स आ जाती हैं, टैग में आपके पास सारी एक्स प्लस वाई बिट्स चली जाती हैं। जो यहाँ पे ब्लॉक की बिट्स थी वो सारी की सारी टैग में मिक्स हो गई। मतलब आपके पास जो मेन मेमोरी का एड्रेस रहता है वो दो पार्ट में ही डिवाइडेड रहता है, पूरा का पूरा टैग हियर, इंडेक्स बिट्स या सेट ऑफसेट बिट जीरो और बचा हुआ बाइट ऑफसेट हियर. इसको बोलते हैं फुल्ली एसोसिएटिव मैपिंग, है ना। अब फुल्ली एसोसिएटिव मैपिंग में एक चीज तो हमने देखी, इंडेक्स बिट्स जो है जीरो है। दूसरी चीज देखी, टैग बिट्स जो है मैक्सिमम है, बहुत बड़ी है, क्योंकि सारी की सारी बिट्स, बची हुई बिट्स ऑफसेट को छोड़ के वो सब इंडेक्स की वाली भी टैग में चली गई, तो टैग बहुत बड़ा हो जाता है। तो क्या हम यहां पे लिख सकते हैं कि टैग डायरेक्टरी भी बहुत बड़ी होगी, वेरी लार्ज। अच्छा एक बात बताओ, हमने इस एक ही सेट में सारे ब्लॉक्स को ऑर्गेनाइज किया, तो हम अगर फॉर्मूला लगाएं सेट ऑफसेट वाला कि modulus by number of sets, तो नंबर ऑफ सेट कितने हैं, वन, मॉड्यूलस बाय वन करोगे तो हर बार आंसर आएगा जीरो। मतलब कि आपको फॉर्मूला लगाने की जरूरत ही नहीं, आपको फॉर्मूला लगाने की जरूरत ही नहीं है फुल्ली एसोसिएटिव मैपिंग में। कोई भी ब्लॉक मेन मेमोरी से आता है तो आप कहीं भी जहां जगह खाली मिले वहां रख सकते हो, नहीं मिले तो किसी एक ब्लॉक को रिप्लेस कर सकते हो, पर कहीं भी आप रख सकते हो। मैपिंग का कोई यहां पे रिस्ट्रिक्शन नहीं रहेगा। बट कौन सा वाला ब्लॉक कहां रखा हुआ है इसके लिए आइडेंटिफिकेशन तो करना पड़ेगा। अगर आपको आइडेंटिफिकेशन करना है तो कैसे करेंगे? सबके आगे नाम लिखोगे कि उनके यहां पे स्लिप चिपका दोगे कि ब्लॉक नंबर पांच, ब्लॉक नंबर आठ, पच्चीस, क्या कि टैटू कर दोगे, क्या करोगे, कैसे पता करोगे कि ब्लॉक नंबर कौन सा यहां रखा हुआ है, ब्लॉक यहां कौन सा है, ब्लॉक यहां कौन सा है, यहां कौन सा है? टैग के थ्रू। हर एक ब्लॉक का अलग अलग टैग हमें यहां स्टोर करना पड़ेगा। कितने टैग स्टोर करने पड़ेंगे? जितने की नंबर ऑफ ब्लॉक्स हैं उतनी टैग इंफॉर्मेशन लगेगी, और एक एक टैग इंफॉर्मेशन कितनी बिट की होगी वो यहां से हम निकाल सकते हैं। तो अगर हमें यहां पे फॉर्मूला देखना है टैग डायरेक्टरी साइज का, तो फॉर्मूला क्या आएगा लिख के बताओ जल्दी से कमेंट में, जल्दी से लिख के बताओ टैग डायरेक्टरी की साइज का फॉर्मूला क्या होगा। Same formula sir, number of blocks in cache into tag plus extra bits. और एक और चीज वो ई है कि टैग का साइज बहुत बड़ा है, इसकी वजह से टैग डायरेक्टरी का साइज भी बहुत बड़ा हो जाएगा। ठीक है, इसीलिए हमने लिखा very very large tag directory size is needed. अब हिट मिस कैसे चेक करते हैं फुल्ली एसोसिएटिव मैपिंग में? सीपीयू जनरेट करेगा एड्रेस किसका, आपके घर का या मेरे घर का? मेन मेमोरी का। अब ये मेन मेमोरी के एड्रेस को इस बार Cache सिर्फ दो पार्ट में डिवाइड करती है, टैग और बाइट। पहले टैग लेके और cache memory चेक करेगी कहां पे, अब इस पर्टिकुलर सिंगल सेट पे आपके पास ढेर सारे ब्लॉक्स हैं, सारे के सारे ब्लॉक के अपने अपने टैग हैं, सारे टैग को एक्सट्रैक्ट करके और इस टैग से कंपेयर होगा, इसका भी, इसका भी और इन सब का, सबसे कंपेयर होगा, सबसे पैरेलल कंपैरिजन होगा। जी हाँ, कितने कंपैरेटर्स लगेंगे? उतने जितने की cache memory में आप ब्लॉक रख सकते हो। उसकी वजह से फुल्ली एसोसिएटिव मैपिंग बहुत कॉस्टली हो जाता है, पैसा बहुत लगता है, क्योंकि इतने हार्डवेयर लगाने में बहुत पैसा लगता है, लाखों करोड़ों नहीं लगेंगे, हजारों में लगेंगे या हंड्रेड्स में लगेंगे, बट लगेंगे तो इतने कंपैरिजन हार्डवेयर लगाने पे पैसा तो लगेगा। हर एक कंपैरिजन हार्डवेयर क्या करेगा, कंपेयर करेगा कि कौन सा टैग मैच हो रहा है, जो टैग मैच हो गया उस पे हिट हो गया, वो वाला ब्लॉक एक्सेस हो जाएगा, उस ब्लॉक की कौन सी बाइट, ये वाली बाइट सीपीयू को हम दे देंगे। तो ये इसमें फुल्ली एसोसिएटिव मैपिंग में it can give you a good hit ratio, अच्छा हिट रेशियो आ जाता है, हिट रेट बढ़ जाता है, but it is very costly, बहुत पैसा लगता है, एक्सपेंसिव होती है। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट जो चीज यहां लिखी है Cache मिस पेनल्टी, ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कि Cache की मिस पेनल्टी क्या होती है। Cache मिस पेनल्टी होती है कि अगर मिस हुआ cache memory में और अगर उस मिस की वजह से एक ब्लॉक को मेन मेमोरी से cache memory में लाना पड़े तो उस ब्लॉक को लाने के लिए जितना टाइम सीपीयू स्पेंड करता है मेन मेमोरी से cache memory में, उस टाइम को बोलते हैं मिस पेनल्टी टाइम। सर ये कितना टाइम होता है, इसको कैलकुलेट करने के लिए हमने कुछ इस टाइप का एग्जाम्पल देखा था कि मान लो सीपीयू मेन मेमोरी पे एड्रेस भेजने के लिए एक साइकिल लेता है, उसके बाद एक मेन मेमोरी का एक्सेस या एक सेल का एक्सेस करने के लिए 10 साइकिल सीपीयू की लगती है और 2 साइकिल लगती है एक सेल का डेटा सीपीयू को मेन मेमोरी से cache memory पे भेजने में।
अब यहां एग्जाम्पल लिया कि हमारे पास एक सेल का डेटा है एक बाइट का, तो एक बार में मेन मेमोरी से एक ही बाइट एक्सेस होगी दस साइकिल में, और दो साइकिल में वो एक बाइट सीपीयू cache memory से मेन मेमोरी, मेन मेमोरी से cache memory पे ट्रांसफर कर देता है, ठीक है। बट ब्लॉक का साइज है चार बाइट, cache memory के ब्लॉक का साइज अगर चार बाइट है तो सीपीयू को चार बाइट भेजनी है। क्यों भेजनी है? क्योंकि जब मिस होता है तब क्या करते हैं, तब दुख होता है सर, बहुत बड़ा दुख होता है, दो मार्क कट जाता है, मिस हो जाता है। तो मैं आपके क्वेश्चन की मिस की बात नहीं कर रहा, Cache मिस की बात कर रहा हूं। जब मिस होता है तो कितना डेटा आप मेन मेमोरी से cache memory में लेके जाते हो? एक पूरा ब्लॉक, ब्लॉक का साइज है चार बाइट, तो चार बाइट लेके जानी है। एक बार के एक्सेस में कितनी बाइट एक्सेस कर सकते हो? सिर्फ एक। तो एड्रेस भेजने के लिए एक ही बार भेजना पड़ेगा, एक साइकिल लगी। उसके बाद में चार बाइट रीड करने के लिए एक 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 बाइट करके चार बार एक्सेस करना पड़ेगा, तो चार एक्सेस मेन मेमोरी के, हर एक एक्सेस का टाइम टेन साइकिल्स। उसके बाद में एक सेल का कंटेंट भेजने के लिए दो साइकिल, मुझे टोटल चार सेल का कंटेंट भेजना पड़ेगा, तो चार सेल का कंटेंट भेजने के लिए four into two eight cycles, total forty nine cycles लगेंगी मिस पेनल्टी के लिए। अब अगर आपके पास एक सेल मेन मेमोरी का वर्ड एड्रेसेबिलिटी के हिसाब से दो बाइट का हुआ तो क्या होगा? एक बार का एड्रेस सेंड करने का साइकिल, उसके बाद चार बाइट दो बाइट के हिसाब से दो बार एक्सेस करने को मिलेगा, दो बार दस दस साइकिल एक्सेस हुआ और टू टाइम्स हमें cache memory पे डेटा भेजना है, तो टू टाइम्स ट्रांसफर, दो दो साइकिल हर एक ट्रांसफर के लिए, दस दूना बीस, चार चौबीस और एक पच्चीस साइकिल लगी है, पच्चीस पच्चीस, बस इतने ही मार्क्स लाने हैं सौ में से पच्चीस की क्वालिफिकेशन मिल जाए usually in general. A break, very good evening. चार बाइट अगर ब्लॉक का साइज है और मेन मेमोरी के सेल का साइज भी चार बाइट है, तो एक बार एड्रेस भेजने में एक साइकिल ये रही, फिर एक ही बार एक्सेस करना है दस साइकिल ये रहा, उसके बाद एक ही बार हमें ट्रांसफर भी करना है दो साइकिल और थर्टीन साइकिल्स में काम हो जाएगा। गुड कार्तिक, नाइस। अब ये क्वेश्चन में हमने साइकिल्स दे रखी है, हो सकता है क्वेश्चन में इसको और थोड़ा आगे ले जाएं, साइकिल की जगह टाइम पूछ ले, तो एक साइकिल का टाइम कैसे निकलता है तुमको पता है, या तो डायरेक्टली क्वेश्चन में गिवन होगा या क्लॉक रेट से निकाल सकते हो, साइकिल्स में उसका मल्टीप्लाई कर देना तो टाइम मिल जाएगा नैनो सेकेंड माइक्रो सेकेंड में, और क्या। तो साइकिल का अगर टाइम दे रखा हो तो साइकिल का time in number of cycles में मल्टीप्लाई करके टोटल टाइम निकाल लेना कि मिस पेनल्टी का टाइम कितना आया।
ठीक है, चलिए अब ब्लॉक के रिप्लेसमेंट की बात करते हैं। अगर हम ब्लॉक के रिप्लेसमेंट की बात करें तो डायरेक्ट मैपिंग में हमारे पास अगर यहां पे कोई ब्लॉक है, एक नया ब्लॉक यहां पे आता है, तो इस ब्लॉक को हम डायरेक्टली रिप्लेस कर देते हैं। हमारे पास और कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है, ना तो कोई एल्गोरिदम चलाने का या सोचने का कि कौन सा वाला ब्लॉक रिप्लेस करें, वही ब्लॉक रिप्लेस होगा, सिंपल सी बात है। जैसे कि अगर लिविंग रूम में ढेर सारे मेहमान बैठे हुए हैं, आप भी बैठे हुए हैं, आपके फादर मार्केट से आते हैं, तो लिविंग रूम से आप ही को उठाया जाएगा बेड पे से या सोफे पे से, चलो तुम अंदर जाओ। क्यों? क्योंकि और कोई ऑप्शन ही नहीं है, सबसे छोटे तुम हो, सबसे खोटे तुम है, तुम ही को ही उठाया जाता है। वैसे ही यहां पे ऑप्शन नहीं है, कैश ब्लॉक रिप्लेसमेंट में डायरेक्ट मैपिंग में वही ब्लॉक रिप्लेस होता है जो उस पर्टिकुलर जगह पे रखा हुआ है, सिंगल ही ब्लॉक रहता है इसलिए वही रिप्लेस हो जाता है, कोई पॉलिसी की जरूरत नहीं। बट अगर एसोसिएटिव मैपिंग है और एक पर्टिकुलर सेट पे कोई नया ब्लॉक आता है तो यहां पे हमारे पास दो ब्लॉक के ऑप्शन होते हैं, ये हो सकता है कोई ब्लॉक और ये हो सकता है कोई ब्लॉक। अब कौन सा वाला ब्लॉक एक्सेस या रिप्लेस करना है न्यू इनकमिंग ब्लॉक के वजह से, ये या ये, इसके लिए अब हमें पॉलिसी की जरूरत पड़ती है कि रिप्लेसमेंट पॉलिसी लगेगी। अब यहां पे रिप्लेसमेंट पॉलिसी कौन-कौन सी लग सकती है, कौन-कौन सी रिप्लेसमेंट पॉलिसी लग सकती है? या तो फर्स्ट इन फर्स्ट आउट लग सकती है। आप लोगों ने सबने ऑपरेटिंग सिस्टम में रिप्लेसमेंट पॉलिसी पढ़ी है, तो सर जल्दी मोस्ट फ्रीक्वेंटली यूज ब्लॉक को रिप्लेस कर देंगे फिर तो। देखिए क्वेश्चन तो बड़ा अच्छा है, हमें यहां पे उससे मतलब ही नहीं है कि कौन सा ब्लॉक कब रेफर हुआ। अगर हमारे पास यहां ब्लॉक नंबर वन पे वन और फाइव मैप होते हैं, ब्लॉक वन यहां पे प्रेजेंट है, उसके बाद ब्लॉक फाइव की रिक्वेस्ट आई तो फाइव वन को रिप्लेस करेगा ही करेगा, ऑप्शन ही नहीं है। अब अगर नेक्स्ट वन की रिक्वेस्ट फिर से आई तो वन के लिए मिस हो जाएगा, ये फिर आ जाएगा वन फाइव को रिप्लेस कर देगा। यही तो गड़बड़ थी डायरेक्ट मैपिंग में कि अगर दो ऐसे ब्लॉक की रिक्वेस्ट आती है जो एक ही जगह पे मैप होते हैं, ऑल्टरनेट रिक्वेस्ट बहुत सारी बार आती है, तो वो एक दूसरे को रिप्लेस करते जाते हैं और उसकी वजह से मिस बहुत बढ़ जाते हैं। जिस ब्लॉक की हमें जरूरत है उसको हम cache memory में रख नहीं पाते हैं। क्यों? मैपिंग कंस्ट्रेंट की वजह से। इसी को ही कॉन्फ्लिक्ट मिस भी कहते हैं। कॉन्फ्लिक्ट मिस बहुत ज्यादा होते हैं डायरेक्ट मैपिंग में, इसीलिए हम सेट एसोसिएटिव मैपिंग की तरफ गए थे। तो तीन पॉलिसीज हैं यहां सेट एसोसिएटिव मैपिंग में, क्योंकि हमारे पास ऑप्शन है न्यू इनकमिंग ब्लॉक किसको रिप्लेस करेगा, BX को या BY को। हम तीन पॉलिसीज के अकॉर्डिंग रिप्लेसमेंट कर सकते हैं, या तो फर्स्ट इन फर्स्ट आउट कि जो पहले इन दोनों में से पहले मेन मेमोरी में आया, से सॉरी cache memory में आया उसे रिप्लेस करो, तो दोनों में से जो भी पहली बार आ, पहले आया था उसे रिप्लेस करना पड़ेगा। ऑप्टिमल बोलता है कि फ्यूचर रेफरेंसेस देखो कि फ्यूचर में इन दोनों में से किसका रेफरेंस बहुत दूर है, जिसका रेफरेंस अभी नियर फ्यूचर नहीं है उसको रिप्लेस कर दो। और एलआरयू पॉलिसी है लेस लीस्ट रिसेंटली यूज्ड, वो कहती है कि आप फ्यूचर तो देख नहीं सकते तो ऑप्टिमल इंप्लीमेंटेशन तो प्रैक्टिकली होगा नहीं, तो आप एक काम करो पास्ट देखो, पास्ट में देखो कि किस ब्लॉक की कब रिक्वेस्ट आई थी, जिस ब्लॉक की रिक्वेस्ट बहुत रिसेंट में आई थी उसको रख लो, जिसकी रिक्वेस्ट बहुत पहले आई थी उसे हटा दो। तो एलआरयू पॉलिसी जो है प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट होती है, यही इंप्लीमेंट होती है। एक दो क्वेश्चन जो भी आए हैं वो एलआरयू पॉलिसी पे ही आए हैं GATE में, तो आप उम्मीद करिएगा कि एलआरयू से ही क्वेश्चन जो है कैश ब्लॉक रिप्लेसमेंट का आ सकता है। यहां पे लीफो या फिर, अ, MRU most recently use policies use नहीं होती है, क्योंकि ये सब क्या है ना, लीफो या एमआरयू पॉलिसीज जो हैं ये हमारे, अ, लोकेलिटी ऑफ रेफरेंस को डिफाई करती हैं, इसलिए यूज नहीं होती, बिल्कुल भी स्ट्रिक्टली यूज ही नहीं होती है ना। चलिए फुल्ली एसोसिएटिव मैपिंग में क्या होगा, फुल्ली एसोसिएटिव मैपिंग में भी डेफिनेटली पॉलिसीज यूज होंगी, रिप्लेसमेंट पॉलिसी का यूज करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहां पे तो एक ही ब्लॉक पे, एक ही सेट पे सारे ब्लॉक्स मैप्ड हैं, तो अगर एक ही सेट पे सारे ब्लॉक्स मैप हैं तो कौन से वाले ब्लॉक को रिप्लेस करेंगे अगर सारे ब्लॉक्स फिल हो गए तो, तो उसके लिए हमें पॉलिसी की जरूरत तो डेफिनेटली पड़ेगी ही पड़ेगी। ठीक है, चलिए अभी ये एक क्वेश्चन हमारा GATE 2007 में पूछा गया था, आप लोग जल्दी से इसको ट्राई कर लो, फॉर्मूला लगा के कैसे इसको सॉल्व करते हैं बता दो मेरे को। बड़ा इजी क्वेश्चन है रिप्लेसमेंट का। सर ओएस में पढ़े थे उसी से भी हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, बस याद रखिएगा ऑपरेटिंग सिस्टम में बेटा क्या होता है ना कि हमारे पास में सारी फ्रेम्स में से किसी को भी आप वहां पे रिप्लेस कर सकते हो। यहां पे बस एक ही प्रॉब्लम है कि जो एक सेट पे ब्लॉक्स हैं उन्हीं में से चूज करना पड़ेगा, तो एल्गोरिदम जो लगेगी इसी सेट के प्रेजेंट ब्लॉक्स पे ही लगेगी, दूसरे ब्लॉक्स पे नहीं। बस इतना डिफरेंस है वहां में और यहां में। पॉलिसी वर्क एग्जिट एग्जैक्टली वही करेगी। जैसे कि यहां पे ब्लॉक नंबर 6 प्रेजेंट है, ब्लॉक नंबर 10 प्रेजेंट है, ब्लॉक नंबर 14 प्रेजेंट है और ब्लॉक नंबर 18 प्रेजेंट है।
अब किसे रिप्लेस करें? अगर एक नया इनकमिंग ब्लॉक आता है लेट्स से एक्स, किसको रिप्लेस करना है? इसी, इसी जगह पे अगर आता है तो इन चारों पे ही आप देखेंगे कि इनमें से पहले कौन आया है फीफो के अकॉर्डिंग या फिर एलआरयू के अकॉर्डिंग, इनके रेफरेंस स्ट्रिंग देखेंगे कि इन चारों की रेफरेंस कहां पे है। बाकी सारे ब्लॉक्स को नहीं देखेंगे, क्यों? क्योंकि न्यू इनकमिंग ब्लॉक इन चारों में से ही किसी एक को रिप्लेस करेगा। बस इतना आपको ध्यान रखना है। चलिए इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व कैसे किया जाता है हम रिकॉल कर लेते हैं। Consider a memory mapped cache with 8 cache blocks 0 to 7. Number of blocks in cache है 8. Memory block request are in this order. Memory block मतलब मेन मेमोरी के ब्लॉक की रिक्वेस्ट ये दे रखी है, इस ऑर्डर में दे रखी है। Which of the following memory block will not be in the cache at the end of the sequence. इस सीक्वेंस के एंड में कौन सा ब्लॉक cache memory में नहीं रहेगा। हमें पता है कि अगर मेन मेमोरी का ब्लॉक नंबर हमें दे रखा है और हमें उससे पता करना है कि ये किस cache memory के ब्लॉक नंबर पे मैप होता है, तो हमें क्या करना है, डेसिमल में इसको मॉड्यूलस लेना है by number of blocks in cache. अब number of blocks in cache कितने हैं, 8 है यहां पे, तो 8 से मॉड्यूलस ले लो और रखते जाओ, एक जगह पे एक ही ब्लॉक रख सकते हो बस। 3 मॉड्यूलस 0 1 2 3 4 5 6 और 7, ये है हमारे पास अलग अलग ब्लॉक नंबर। 3 3 पे जाएगा, 5 मॉड्यूलस 8 5 पे जाएगा, 2 मॉड्यूलस 8 2 पे गया, 8 मॉड्यूलस 8 0 पे, 0 मॉड्यूलस 8 भी 0 होता है, यहाँ पे 8 था उसको रिप्लेस करके 0 ले आओ। एक जगह पे एक ही ब्लॉक रख सकते हो, डायरेक्ट मैपिंग है ये इसलिए। फिर आया 63, 63 को 7 पे रखेंगे, 9 मॉड्यूलस 8 1, 16 मॉड्यूलस 8 0 यहां रख देंगे, 24 पे चले जाएगा, 16 प्लस 4, 17 1 पे जाएगा, नहीं है ना। फिर 25 भी 1 पे गया, फिर आया 18 2 पे आया, 16 प्लस 2, 30 6 पे जाना चाहिए, 24 प्लस 6, 24 0 पे जाएगा, 16 हटा दो, 24 को यहां ले आओ, 2 यहां चले जाएगा, 63 ऑलरेडी है हिट हो गया, 5 ऑलरेडी है हिट हो गया, 82 2 पे जाना चाहिए, 17 1 पे जाएगा, 24 0 पे गया, ऑलरेडी है हिट हो गया। तो कौन सा ब्लॉक नहीं है? ए 3 है, बी 18 18 नहीं है, 20 है, 30 30 भी है, 18 नहीं है। इस टाइप का क्वेश्चन इस बार भी पूछा जा सकता है, हो सकता है रिपीट कर जाए, कुछ उल्टा पूछा जा सके कि कौन कौन से ब्लॉक प्रेजेंट है कौन से नहीं, एमएसक्यू टाइप का क्वेश्चन पूछ लिया जाए, है ना। हो सकता है कि यह पूछ लिया जाए कि इतनी रिक्वेस्ट के बाद कौन सा ब्लॉक प्रेजेंट है, इतनी रिक्वेस्ट के बाद कौन सा नहीं। इस तरीके के मल्टीपल टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं यहां से, ठीक है। फिर करना पड़ेगा।
मैपिंग का जो फॉर्मूला लगेगा वो नंबर ऑफ सेट से मॉड्यूलस करना पड़ेगा, है ना। जल्दी से सॉल्व कर लो इसको, बहुत इजीली सॉल्व हो जाएगा। बताओ जल्दी से, मैपिंग का इस बार फॉर्मूला जो लगेगा बच्चा वो लगेगा नंबर ऑफ सेट से मॉड्यूलस करना पड़ेगा, क्योंकि ये एसोसिएटिव मैपिंग है। नंबर ऑफ सेट्स से मॉड्यूलस करना पड़ेगा। अच्छा, आप में से काफी सारे लोग इस वीडियो को जो है, अ, रिकॉर्डेड भी सुन रहे होंगे, लाइव सुन रहे हो तो लाइव या रिकॉर्डेड सुन रहे हो तो रिकॉर्डेड। आप लोग मुझे बस ये बता देना कि इसके अलावा, मतलब कोर्सेज के रिवीजन के अलावा आप लोगों को और क्या चाहिए। एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की सीरीज तो हमने करा दी ऑलरेडी, है ना। इसके अलावा कुछ और चाहिए? डीबीएमएस का रिवीजन ऑलरेडी आपका चल रहा है अनअकैडमी की स्पेशल क्लासेस पे। अगर आप लोग को डीबीएमएस का रिवीजन मुझसे चाहिए तो आप आ जाओ अनअकैडमी की स्पेशल क्लास पे। 2:30 PM daily classes होती है एक घंटे की, है ना। कल हम एसक्यूएल पार्ट पढ़ेंगे, एसक्यूएल देखेंगे वहां पे। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। Four way set associative cache with total 16 cache blocks, number of blocks 16 है, four way set associative cache है, नंबर ऑफ सेट्स अगर हम निकालेंगे तो वो हो जाएगा number of blocks divided by associativity 4, answer is 4। तो modulus by 4। The main memory consist of 256 blocks and request of main memory are this. ये ब्लॉक की रिक्वेस्ट इस तरीके से आई है। मॉड्यूलस किससे करना पड़ेगा? 4 से, ठीक है। फिर which one of the following memory block will not be in cache if LRU replacement policy is used. तो हमने इस तरीके का अरेंजमेंट बना लिया। 4 सेट हैं, 4 सेट में 4-4 ब्लॉक आप रख सकते हो, इस तरीके से आप क्वेश्चन को सॉल्व करोगे। अब हर एक ब्लॉक की रिक्वेस्ट अगर आती है तो एक सेट में चार ब्लॉक यूनिक अलग-अलग आप रख सकते हो। चलो रखते हैं। जीरो जीरो पे जाएगा, 255, देखो मॉड्यूलस बाय 4 कर रहा हूं डायरेक्टली, तो 0 मॉड 4 0, 255 मॉड 4 3, तो यहां आ जाएगा। 1 मॉड 4 1, 4 मॉड 4 0, 3 मॉड 4 3, अरे अरे 8 मॉड 4 0, 133 1 पे, 159 यहां पे, ओके 256 में से एक कम है, हाँ ठीक है, 216 यहां पे, 129, 129, 128 प्लस 1 यहां आ जाएगा 1 पे, 63 यहां पे, 8 ऑलरेडी हिट है, 48 मिस है, मिस है। अब 48 मॉड्यूलस बाय 4 इज 0, 0 वाला सेट पूरा फिल हो गया। तो अब रिप्लेसमेंट होगा तो इन चारों में से ही होगा। किसका रिक्वेस्ट देखेंगे कि 8 की रिक्वेस्ट कहां आई, यहां पे रिक्वेस्ट वापस आई थी, 216 यहां पे, 4 यहां पे, 0 यहां आया है, 0 यहां आया है, मतलब कि 0 ही है जो बहुत पहले रिक्वेस्ट हुआ था, तो 48 के लिए हम 0 को रिप्लेस कर देंगे। फिर आया 32, 32 के लिए हम 48 को रखेंगे, 8 को रखेंगे, 216 को रखेंगे, 4 को हटा देंगे, 32 4 को रिप्लेस करेगा क्योंकि ये दो भी 32 भी 0 पे ही जाएगा, 32 मॉड्यूलस बाय 4 0 पे गया। फिर आया 73 1 पे, फिर आया 92, 92 मॉड्यूलस बाय 4 इज 0। अब क्या करेंगे, अब 0 पे हमारे पास ये चार ब्लॉक हैं, 32 तो अभी अभी रिक्वेस्ट में आया था तो एलआरयू पॉलिसी के अकॉर्डिंग इसको रखेंगे, 48 को भी रखेंगे, 8 को भी रखेंगे, 216 उसके पहले, सबसे पहले इन तीनों के पहले रेफर हुआ था, लीस्ट रिसेंटली यूज्ड, ये रिसेंटली यूज्ड में ये तीन है, 216 निपट जाएगा, इसको 92 की से रिप्लेस कर दो। इन जनरल लोग क्या करते हैं, ये वाले 8 को इग्नोर कर देते हैं, लाइन से रिप्लेस करने जाते हैं, 8 को रिप्लेस कर देते हैं, 216 रिप्लेस होगा, 8 नहीं क्योंकि उसकी रेफरेंस डबल से आई थी। फिर आएगा 155, 155 यहां आ जाएगा 3 पे, 3 पे कोई किसी का रेफरेंस डबल आया नहीं था तो हम सबसे पहले सबसे पुराने वाले रेफरेंस को हटा देंगे। अब बताओ which of the block is not present, 216 is not present, बाकी तो है 3 है, 3 है बिल्कुल है, अरे कहां गया, 8 है, 8 भी है, टू वन ट्वेंटी नाइन है, 129 भी, 216 नहीं है। ठीक है, चलिए अब तीन टाइप के मिस होते हैं cache memory में। जितने भी मिस होते हैं cache memory, उन्हें तीन कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है। पहली कैटेगरी है कोल्ड मिस या कंपलसरी मिस। ये वो मिस होते हैं जो कि पहली बार के रेफरेंस पे होते हैं। अगर कोई ब्लॉक सीपीयू ने पहली बार रेफर किया है तो इस पर्टिकुलर ब्लॉक का रेफरेंस पहले कभी नहीं हुआ, तो ये cache memory में हो नहीं सकता, इसका मिस कंपलसरी है। अगर cache memory पूरी भरी है पूरी खाली है या आधी भरी आधी खाली, कितना भी cache memory में कोई भी ब्लॉक हो हमें कोई मतलब नहीं है। इस ब्लॉक की पहले रिक्वेस्ट अगर नहीं आई थी तो पक्का ये ब्लॉक मिस होगा ही होगा, चाहे cache memory फुल हो या नहीं हो उससे कोई मतलब नहीं। किसी ब्लॉक को सीपीयू ने अगर पहली बार रेफर किया है तो वो ब्लॉक के लिए कंपलसरी मिस होता है। अगर हम कंपलसरी मिस के नंबर्स कम करना चाहते हैं तो हम cache की साइज, cache के ब्लॉक साइज को इंक्रीज कर सकते हैं। To reduce the number of cold misses हम क्या कर सकते हैं, cache की ब्लॉक साइज इंक्रीज कर सकते हैं। ब्लॉक साइज से इंक्रीज करने से क्या होगा, number of blocks in main memory कम हो जाएंगे, तो नंबर ऑफ कोल्ड मिस कम हो जाएंगे। फिर आता है कैपेसिटी मिस। देखो अगर किसी ब्लॉक का रिपीटेटिव एक्सेस हुआ और फिर भी वो मिस हुआ, मतलब कि पहले वो cache memory में कंपलसरी मिस की वजह से आ चुका था, बट cache memory का कैपेसिटी जो था वो लिमिटेड है, सारे ब्लॉक्स मेन मेमोरी के तो रख नहीं सकते। अब क्या हुआ कि वो ब्लॉक किसी और ब्लॉक के आने की वजह से रिप्लेस हो गया। अब ये रिप्लेस्ड ब्लॉक की रिक्वेस्ट रिपीटेड आई, और क्यों आई, सीपीयू को जरूरत थी इसलिए आई, बट मिस हो गया। क्यों मिस हुआ? क्योंकि किसी और ब्लॉक से रिप्लेस हो गया था। बट क्यों? क्योंकि cache memory का कैपेसिटी जो है लिमिटेड है। अगर cache memory फुल है और मिस होता है, और वो मिस ऐसा है कि वो कोल्ड मिस नहीं है, रिपीटेड मिस है या रिपीटेड एक्सेस का मिस है, तो उसे बोलेंगे कैपेसिटी मिस। अगर cache memory में कोल्ड मिस नहीं हुआ और cache memory फुल है उसकी वजह से मिस हुआ तो कैपेसिटी मिस। कैपेसिटी मिस को कैसे हम रिड्यूस कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, इंक्रीज cache का साइज। साइज बढ़ जाने से नंबर ऑफ ब्लॉक ज्यादा रख पाओगे, उससे कैपेसिटी मिस जो है वो कम हो जाएगा। फिर आता है कॉन्फ्लिक्ट मिस। कॉन्फ्लिक्ट मिस क्या कहता है कि अगर कोई मिस कोल्ड भी नहीं है, कैपेसिटी भी नहीं है, मतलब कि पहली बार के रेफरेंस की वजह से मिस नहीं आया, ये इसका रिपीटेड एक्सेस है तो भी मिस हुआ। क्यों मिस हुआ? cache memory पूरी भरी नहीं है, नहीं, बट एक करंट वाला सेट फुल हो गया था, करंट सेट जो है वो फुल हो गया था, उसकी वजह से नया ब्लॉक कोई आया और इस, इस पर्टिकुलर ब्लॉक को रिप्लेस कर दिया, इस ब्लॉक की रिपीटेड एक्सेस आई। अब इस रिपीटेड एक्सेस से जो मिस हुआ उसे बोलेंगे हम कॉन्फ्लिक्ट मिस, क्योंकि cache memory फुल नहीं है, दूसरे ब्लॉक्स एम्प्टी हैं, दूसरे सेट्स एम्प्टी हैं, बट जस्ट बिकॉज मेरा करंट सेट फुल हो गया और मैपिंग की वजह से हमें यहां पे मिस हुआ, तो उसे बोलते हैं कॉन्फ्लिक्ट मिस। कॉन्फ्लिक्ट मिस को रिड्यूस करना है तो क्या करेंगे, पता है किसी को? इंक्रीज, क्या इंक्रीज करेंगे? अरे बोलो भाई, एसोसिएटिविटी इंक्रीज करेंगे।
एसोसिएटिविटी इंक्रीज हो जाती है। ठीक है, चलिए अब इस क्वेश्चन को जल्दी से आप लोग मुझे सॉल्व कर लीजिए। आपके पास में two way set associative cache है, ये रही two way set associative cache है, ये रही, ये ब्लॉक्स की रिक्वेस्ट है, चार ब्लॉक्स हैं टोटल cache memory में, एलआरयू रिप्लेसमेंट है। तो कितने कॉन्फ्लिक्ट मिस, कितने कोल्ड मिस, कितने कैपेसिटी मिस आएँगे। In associative mapping conflict is zero, नहीं, fully associative conflict is zero. अगर आप फुल्ली एसोसिएटिव की बात करते हैं तो हाँ जी, एसोसिएटिव मैपिंग नहीं बोलेंगे दीपक जी, उसे बोलेंगे फुल्ली एसोसिएटिव में पक्का हमारे पास जीरो कॉन्फ्लिक्ट मिस आते हैं, क्योंकि cache memory फुल हो गई तो बस कैपेसिटी मिस, क्योंकि उसमें ऐसा कोई केस ही नहीं है कि एक से ज्यादा सेट हो, कि एक सेट फुल हो गया और दूसरे सेट खाली है तो कोई कॉन्फ्लिक्ट मिस आ जाए। चलो मैं ट्राई करके बताता हूं आप लोगों को। जीरो पहली बार आया, कोल्ड मिस हुआ और जीरो जीरो पे चले गया। फोर पहली बार रिक्वेस्ट आई, कोल्ड मिस हुआ, फोर मॉड्यूलस टू जीरो पे चले गया। फिर जीरो हिट हो गया सर, वो तो है यहां पे। फिर एट आया, पहली बार का रिक्वेस्ट है एट का, इसके पहले कभी रिक्वेस्ट नहीं आई तो कोल्ड मिस होगा ही होगा। अब एट को कहां लेके आएँगे, जीरो पे एट मॉड्यूलस टू जीरो, जीरो पे लेके आए, जीरो सेट पे दो ब्लॉक हैं, जीरो और फोर, किसको रिप्लेस करें, जीरो तो अभी अभी रेफर हुआ एलआरयू के अकॉर्डिंग फोर को रिप्लेस कर देंगे। फिर आया जीरो, फिर से हिट हो गया, फिर आया फोर, अब ये फोर की रिक्वेस्ट पहले आ चुकी है और इस बार वो हो गया मिस, रिपीटेड एक्सेस का मिस। रिपीटेड एक्सेस का अगर मिस है तो इसका मतलब है ये कैपेसिटी या कॉन्फ्लिक्ट में से होगा, कोल्ड मिस नहीं हो सकता। पहली बार का रिक्वेस्ट था कोल्ड, रिपीटेड एक्सेस पे फिर से मिस हुआ तो या तो कैपेसिटी या कॉन्फ्लिक्ट। अब पूरी cache फुल है नहीं तो कैपेसिटी नहीं है, कॉन्फ्लिक्ट होगा, कॉन्फ्लिक्ट मिस हुआ। अब फोर को कहां रखेंगे, जीरो तो अभी अभी रेफर हुआ है, फोर को एट की जगह पे लाके रखेंगे एलआरयू के अकॉर्डिंग। वन कोल्ड मिस, क्योंकि पहली बार रेफर हुआ है, वन जाएगा वन पे। थ्री पहली बार रेफर हुआ है, फिर से कोल्ड मिस, थ्री मॉड्यूलस टू वन पे आया, वन हिट हो गया, फाइव, इसके पहले फाइव, ब्लॉक फाइव की रिक्वेस्ट आई कभी नहीं, तो अगर cache memory में कोई ब्लॉक है नहीं है कोई मतलब नहीं है, फाइव के लिए मिस होगा ही होगा, तो इसे बोलेंगे कोल्ड मिस।
फाइव को कहां लेके जाएंगे? Five modulus two is one, one पे अगर लेके गए तो हमें यहां पे देखना है वन की, ब्लॉक नंबर वन की रिक्वेस्ट अभी अभी आई थी, एलआरयू के अकॉर्डिंग थ्री को रिप्लेस करके फाइव लेके आओ। अब वन की रिक्वेस्ट आई, हिट हो गया, वो तो है ही ऑलरेडी। थ्री की रिक्वेस्ट आई, थ्री है क्या? नहीं, मिस हुआ। क्या पहली बार रिक्वेस्ट है थ्री की? नहीं, पहले आ चुका है ये थ्री, कोल्ड मिस होके आ चुका है, पर रिप्लेस हुआ। क्यों रिप्लेस हुआ? क्योंकि cache memory इस बार पूरी भर गई। If cache memory is completely full तो यहां पे आएगा कॉन्फ्लिक्ट मिस, नहीं, यहां पे ये वाला आएगा कैपेसिटी मिस। cache memory पूरी भरी है इस बार, इसलिए कैपेसिटी मिस में काउंट होगा ये थ्री। तो हमारे पास एक दो तीन चार पांच छह कोल्ड मिस, एक कॉन्फ्लिक्ट, एक कैपेसिटी मिस, और एक दो तीन चार हिट। बारह में से आठ मिस, चार हिट, आठ में से छह कोल्ड मिस, एक कॉन्फ्लिक्ट और एक कैपेसिटी मिस। एक चीज पूछना था सर, पूछो भाई, पूछने के लिए मनाही थोड़ी है, हमको लगेगा तो हम उत्तर कर देंगे। Thank you sir ji for efforts, lot learn lot, C O D B M S O S T S genius, thank you, thank you so much इतना प्यारे शब्द लिखने के लिए। इतने छोटे सब शब्द, यही शब्द आप लोग अपने अपने जो भी वीडियो देखते हो उनके कमेंट बॉक्स में भी कर दिया करो। जो भी आप प्लेलिस्ट देखते हो उसके फर्स्ट वीडियो पे जाके भी ये कमेंट कर सकते हो, अच्छा लगेगा, लोगों को रिव्यू मिलेगा। और अगर आप लोग चाहते हो मेरी हेल्प करना तो अपने जूनियर्स, अपने कलीग्स तक ये वीडियोस पहुंचा सकते हो। इस चैनल की लिंक और मेरे मेरे वीडियोस की लिंक को शेयर कर सकते हो, ताकि ग्रुप्स पे अलग-अलग जगह पे उन वीडियोस को पहुंचने में मदद मिले, उन लोगों तक पहुंचने में मदद मिले मुझे जिन लोगों को जेन्युइनली ज़रूरत है। But Kashish Sharma, thank you so much for your kind words, my pleasure, it is all my pleasure कि मैं आप लोगों को पढ़ा पाता हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हम cache memory यूज क्यों करते हैं। हम cache memory को यूज इस गोल के तरह से या वजह से करते हैं कि हम हिट रेट बढ़ा पाए, मैक्सिमाइज कर पाए और एवरेज मेमोरी एक्सेस टाइम कम से कम कर पाए, ताकि हम क्या कर पाए, सिस्टम के परफॉर्मेंस को बहुत अच्छा कर पाए। बट अगर हमें एवरेज मेमोरी एक्सेस टाइम को रिड्यूस करना है तो स्मॉल Cache यूज करनी पड़ेगी, और अगर हमें हिट रेट मैक्सिमाइज करना है तो लार्ज Cache यूज करना पड़ेगी। अब दोनों तो हो नहीं सकता एक साथ, क्यों? क्योंकि अगर छोटी Cache यूज करी तो ये फुलफिल हो जाएगा, ये नहीं। अगर हिट रेट बढ़ाने के लिए बड़ी Cache यूज करी तो छोटा Cache वाला एक्सेस टाइम बढ़ जाएगा। इसके लिए साइंटिस्ट ने सोचा कि हम एक काम करते हैं, दोनों को लगाते हैं और multi level cache system use कर लेते हैं कि एक छोटी लेवल Cache यूज करो जिसमें एक्सेस टाइम कम से कम है, हिट रेट थोड़ा कम होगा चलेगा, और फिर सेकेंड लेवल की Cache यूज करो ताकि हिट रेट भी बढ़ जाए और हमारा ओवरऑल एवरेज एक्सेस टाइम भी कम से कम रहे।
तो इससे क्या होगा, यहाँ पे, यहाँ पे मल्टी लेवल कैशिंग सिस्टम का यूज होने लगा कि एक L one level, level one cache हो गई जो छोटी है, इसका हिट रेट कम होगा, ठीक है, बट एक्सेस टाइम बहुत ही छोटा है। फिर सेकेंड लेवल कैश थोड़ी बड़ी है, उसमें ज्यादा कंटेंट रख सकते हो, हिट रेट इसका यहां से इंक्रीज हो जाएगा ऑफकोर्स पांच दस परसेंट बीस परसेंट से, बट फायदा यह है कि हिट रेट अच्छा खासा हो जाएगा, एक्सेस टाइम अभी भी कैश के हिसाब से मेन मेमोरी के से हिसाब से छोटा ही है cache memory में। Sir please define last one three in last example. क्या भाई ये नहीं समझ में आया? कॉन्फ्लिक्ट मिस का मतलब होता है कि हमारे पास एक सेट फुल है करंट वाला, ये वाला, और यहां पे किसी एक ब्लॉक को हमें लाना है। इस करंट ब्लॉक पे ये ब्लॉक फुल हो गया, एक ब्लॉक रिप्लेस हुआ, उसी की रिक्वेस्ट थोड़ी देर बाद आई, तो क्या होगा, हम कहेंगे कि ये क्या है ना, कॉन्फ्लिक्ट मिस हुआ। क्यों हुआ? क्योंकि cache memory पूरी भरी नहीं थी, बट एक repeated access of a block miss कर रहा है, क्योंकि पहले वो था cache memory में, अब वो हट गया cache memory से। क्यों हट गया? क्योंकि ये पूरा सेट भर गया था और इस सेट में कोई और नया ब्लॉक उसको रिप्लेस कर गया। यहां पे वही हुआ था, जब हम ये वाले ब्लॉक्स वन से लेके थ्री नहीं लाए थे, चार के टाइम पे क्या हुआ था, जीरो था, यहां एट था, फोर पहले आ चुका था बट एट की वजह से रिप्लेस हुआ। क्यों? क्योंकि इस सेट पे हम दो ब्लॉक रख सकते थे, दोनों रख दिए, cache memory पूरी भरी नहीं थी, पर यह सेट भर गया और repeated access of a block four आया और ये इसने क्या किया, मिस हो गया। क्यों मिस हुआ? हम इस सेट पे दो ब्लॉक ही रख पाए, that was the reason, conflict miss. But capacity miss क्यों? अब पूरा कैश ही भर गया, यहां पे पूरा कैश भर गया, तो रिपीटेड एक्सेस की वजह से जो भी मिस होंगे वो कैपेसिटी मिस। अक्षय पूछते हैं coa में floating point, addressing mode, mapping, types of miss and pipelining ही किया हूं, और कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्या इसमें? इतना बहुत है बेटा, ठीक है। अगर बाकी के कोर्सेस कर लिए हैं ठीक से और ये जो टॉपिक आपने लिखे हैं इनके पीवाईक्यूज और इनके प्रैक्टिस क्वेश्चन ठीक से कर लिए हैं तो आपका काम बन जाएगा, ठीक है। चलिए, अब अगर मल्टी लेवल कैश है तो इसमें टी एवरेज कितना आता है, average, average memory access time. तो लेवल वन का हिट रेट है एच वन, लेवल टू का हिट रेट है एच टू, यहां तो हंड्रेड परसेंट हिट होता है। लेवल वन का जो एक्सेस टाइम है टी वन, लेवल टू का है टी टू और यहां का है एक्सेस टाइम टी एम एम। तो अगर हम साइमल्टेनियस एक्सेस देखें तो उसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा टी एवरेज का, कि अगर पहले लेवल पे ही हिट है तो पहले लेवल का ही एक्सेस टाइम लगेगा। अगर फर्स्ट लेवल पे मिस हुआ तो आप कहां जाएंगे, आगे बढ़ेंगे। अब सेकेंड लेवल पे, इस केस में दो ऑप्शन है कि सेकेंड लेवल पे हिट या सेकेंड लेवल पे मिस। अगर सेकेंड लेवल पे हिट हुआ तो फिर सिर्फ सेकेंड लेवल का एक्सेस टाइम लगेगा, और अगर सेकेंड लेवल पे मिस हुआ वन माइनस एच टू, इसी के अंदर है कि मिस हुआ पहले लेवल पे, मिस हुआ सेकेंड लेवल पे, तो फिर मेन मेमोरी का एक्सेस टाइम ही लगेगा, that is simultaneous access. पर अगर यही चीज हायरार्किकल एक्सेस में लिखनी है तो which is the default scenario in the multi level cache, multi level caching system में हायरार्किकल डिफॉल्ट सिनारियो होता है। तो आप यहां टी एवरेज कैसे लिखेंगे, अगर पहले लेवल पे हिट है तो पहले लेवल का एक्सेस टाइम, और अगर फर्स्ट लेवल पे मिस है तो सेकेंड लेवल पे हिट है क्या, यस, तो फिर T one plus T two लगेगा। हायरार्किकल है ना, तो पहले लेवल पे हमने चेक किया, मिस हुआ, उसके बाद सेकेंड लेवल पे कंटेंट मिला। प्लस अगर सेकेंड लेवल पे भी मिस हुआ तो तीनों लेवल का एक्सेस टाइम लगेगा, T one plus T two plus T M M. इसको अगर आप कट शॉर्ट करना चाहते हैं तो आप इसको एक्सपैंड करके, ओपन करके और थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके और ये फॉर्मूला निकाल सकते हैं। पहले लेवल का एक्सेस टाइम लगेगा ही लगेगा हर जगह, यहां भी, यहां भी, यहां भी, हर केस में। और उसके बाद अगर फर्स्ट लेवल पे मिस हुआ तो क्या हुआ, सेकेंड लेवल का एक्सेस टाइम लगा ही लगा, प्लस अगर सेकेंड लेवल पे भी मिस हुआ तो फिर मेन मेमोरी लगा ही लगा। सिंप्लीफाई करके हमने ऐसा लिख दिया। ये और ये इक्वेशन दोनों सेम आंसर लेके आएगी, कोई टेंशन नहीं है, आप आंसर एज इट इज निकाल सकते हैं। Cache इंक्लूजन पॉलिसी आती है, ये कहती है कि जो L2 है, इस L2 में L1 का कंटेंट इंक्लूडेड है कि नहीं। अगर L1 का जो भी मेन मेमोरी का जो भी ब्लॉक L1 में रखा है वो L2 में भी रखा है, तो इसे बोलते हैं इंक्लूजन पॉलिसी, कि L1 का पूरा कंटेंट जो L1 में है कंटेंट वो L2 में भी रखा है। सारे मेन मेमोरी के वो ब्लॉक जो L1 में है वो L2 में भी है, तो इंक्लूजन पॉलिसी। एक्सक्लूजन पॉलिसी क्या कहती है, जो ब्लॉक L1 में है उसके अलावा कोई दूसरे ब्लॉक L2 में है, दैट इज एक्सक्लूजन पॉलिसी। तो इंक्लूजन एक्सक्लूजन का सिनारियो आपको सिंपल है। अब ये सिनारियो के बेसिस पे हमने तीन चीजें देखी थी कि अगर रीड एक्सेस के लिए, ओनली रीड एक्सेस के लिए हमने देखा था क्योंकि उतना ही है हमारे सिलेबस में, अगर रीड एक्सेस के लिए हिट हुआ L1 में तो कंटेंट को L1 से रीड कर लेंगे। इंक्लूजन की बात कर रहे हैं हम, इंक्लूजन की।
अगर L1 में मिस हुआ, L2 में हिट हुआ तो क्या करेंगे? L2 से L1 में ब्लॉक को कॉपी कराएंगे। कॉपी क्यों? क्योंकि L2 में वो रहना ही रहना चाहिए अगर L1 में है तो। तो L2 से जो मिस्ड ब्लॉक है उसको L1 में कॉपी कराओ। अगर L1 से कोई ब्लॉक उसकी वजह से रिप्लेस हुआ है तो उसको राइट बैक अगर करना है तो मेन मेमोरी में करो, नहीं करना है तो डिस्कार्ड कर दो। L2 में नहीं ले जाना, L2 में उसका कोई रोल पार्ट नहीं है। L2 से L1 में एक ब्लॉक को कॉपी कराओ, वो ब्लॉक L2 में तो है ही, L1 में भी कॉपी हो गया। अब L1 में नया ब्लॉक आया, उसको, उसकी वजह से कोई ब्लॉक अगर L1 से रिप्लेस हुआ तो हम क्या करेंगे, उसको रिप्लेस कर देंगे डायरेक्टली, L2 में लेके नहीं जाएंगे। लेके जाना है तो मेन मेमोरी पे ले जा सकते हैं, बट L2 में नहीं ले जाना। अगर L1 और L2 दोनों में मिस हुआ तो, तो पहले मेन मेमोरी से वो ब्लॉक को, कंटेंट को L2 में लाना पड़ेगा, फिर L2 से L1 में लाना पड़ेगा, दैट्स इट। अब अगर L2 से कोई ब्लॉक रिप्लेस हुआ, राइट बैक की जरूरत है तो मेन मेमोरी में कर दो। अगर L1 में कोई ब्लॉक रिप्लेस हुआ, राइट बैक की जरूरत है तो मेन मेमोरी पे कर दो। L2 का कोई पार्ट नहीं है उसमें। L1 से ब्लॉक रिप्लेस हुआ तो L2 का कोई रोल पार्ट नहीं, L2 का, L2 से कोई ब्लॉक रिप्लेस हुआ तो L1 का कोई रोल पार्ट नहीं है। That is the inclusion policy का ऑल थ्री केसेस। अगर एक्सक्लूजन पॉलिसी है तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग केस था, याद करो क्या कर रहा था हमें, हमने बताया था इसमें कि अगर L, L1 में हिट हुआ तो कंटेंट सीपीयू रीड कर लेगा L1 से, बात खत्म। अगर L1 में मिस हुआ और L2 में हिट हो गया तो इस बार ब्लॉक कॉपी नहीं होता है क्योंकि एक्सक्लूजन है। L1 में जो ब्लॉक है वो L2 में रहना जरूरी नहीं है। तो हम क्या करते हैं, L2 से एक ब्लॉक को यहां पे L1 में मूव कराते हैं जो मिस हुआ। मूव मतलब यहां से कट पेस्ट करना है, यहां से निकाल के यहां लेके आओ। और अगर यहां से वो ब्लॉक, कोई ब्लॉक रिप्लेस हुआ बाय चांस, अगर कोई ब्लॉक रिप्लेस हुआ तो रिप्लेस्ड ब्लॉक को हम L2 में मूव करा देंगे, मतलब ब्लॉक की स्वैपिंग होगी। अगर कोई ब्लॉक मिस हुआ L1 में, L2 में हिट हुआ तो वो ब्लॉक को यहां से कट पेस्ट करके L1 में पेस्ट कर दो। L1 में इस नए ब्लॉक की वजह से अगर रिप्लेसमेंट हुआ तो उसको L2 में जाके मूव कर दो, स्वैपिंग। ठीक है, मतलब L2 में यहां कहां से ब्लॉक आ रहा है, L1 का रिप्लेस्ड ब्लॉक L2 में आ रहा है। अगर मिस हुआ L1 में और L2 में दोनों में तो क्या करेंगे, इस केस में मेन मेमोरी पे जाके जो ब्लॉक मिस हुआ है उसको L1 में लेके आ जाओ, कॉपी करो मेन मेमोरी से, तो कॉपी करते हैं, तो जो मेन मेमोरी में ब्लॉक प्रेजेंट है उसको L1 में लेके आ जाओ। L2, L2 का कोई सीन नहीं है, यहां पे डायरेक्टली मेन मेमोरी से L1 पे आए। अब क्या हुआ, L1 से अगर कोई ब्लॉक रिप्लेस हुआ तो रिप्लेस्ड ब्लॉक जो है L2 में मूव कर दो।
That's it. ये होता है इस केस में जब L1 और L2 में दोनों में मिस होता है तब। अब इन दोनों केस में आप देख सकते हो कि L2 में ब्लॉक कहां से आ रहा है। L2 में ब्लॉक आ रहा है L1 का रिप्लेस्ड ब्लॉक, यहां से भी और यहां भी। इसीलिए एक्सक्लूजन पॉलिसी में L2 को कहा जाता है विक्टिम Cache, क्योंकि इसमें खाली विक्टिम ब्लॉक्स हैं जो L1 से रिप्लेस हो हो के आ रहे हैं वही, और कोई मेन मेमोरी से ब्लॉक नहीं आता इसमें। Sir, did one question where nothing mentioned which access to use. I used the default hierarchical, but answer was using simultaneous. अगर मल्टी लेवल हायरार्की सिस्टम है तो आपको हायरार्किकल बाय डिफॉल्ट यूज करना है, और अगर नॉर्मल Cache है, cache memory मेन मेमोरी, तो साइमल्टेनियस बाय डिफॉल्ट यूज करना है। ठीक है, चलिए अब एक और केस यहां पे आता है जिसे हम बोलते हैं डुअल Cache. डुअल Cache का मतलब है कि फर्स्ट लेवल पे ही, इस फर्स्ट लेवल पे ही हमारे पास दो पैरेलल Cache लगी होती हैं। एक होती है इंस्ट्रक्शन Cache जिसमें सिर्फ प्रोग्राम के इंस्ट्रक्शंस होते हैं, और दूसरी होती है डेटा Cache जिसमें सिर्फ ऑपरेंड्स या डेटा वैल्यूज होती हैं। तो सीपीयू को victim cache in both policy L2। Parth, मैंने ऐसा तो नहीं कहा, क्योंकि यहां पे इंक्लूजन पॉलिसी में तो L2 में हम कंटेंट को मेन मेमोरी से लेके आ रहे हैं, L1 का रिप्लेस्ड नहीं है। समझो और याद रखो, क्वेश्चन पूछने की बजाय ये देख लेते तो आपको समझ में आ जाता। L2 में हम यहां से मेन मेमोरी से कंटेंट ला रहे हैं, यहां पे L2 में कंटेंट सिर्फ मेन मेमोरी से आता है जब L2 में मिस हुआ तब, तो कहां से विक्टिम Cache आई? सिर्फ एक्सक्लूजन पॉलिसी में ही L2 victim Cache होती है। हम्म, तो मैं बात कर रहा था डुअल Cache की, कि इंस्ट्रक्शंस को यहां और डेटा को यहां। ये होती है लेवल 2 की Cache, नेक्स्ट लेवल Cache जहां पे यूनिफाइड Cache होती है, मतलब इसमें डेटा भी है, इंस्ट्रक्शंस भी है, सब कुछ है। मेन मेमोरी में भी सब कुछ ही होता है, बट यहां पे क्या है, यहां पे आई Cache टी Cache अलग अलग है। ऐसा पता है क्यों करते हैं? क्योंकि पाइपलाइन को अच्छा सपोर्ट मिल जाता है। पाइपलाइन में क्या होता है ना कि एक इंस्ट्रक्शन का इंस्ट्रक्शन फेच हो रहा है और दूसरे इंस्ट्रक्शन का ऑपरेंड फेच पैरेलली हो रहा है, तो क्या हो जाता है, पैरेलली आई Cache यहां से एक्सेस होगी, डी Cache यहां से एक्सेस होगी, काम खत्म। मैक्सिमम टाइम हमें क्या मिल जाता है, पैरेलल एक्सेस करने को मिल जाता है, इसलिए ये आई Cache डी Cache का फंडा यूज हुआ है। बट अगर एवरेज मेमोरी एक्सेस का टाइम निकालना है तो हमें पहले निकालना पड़ेगा किसका, टी एवरेज निकालना पड़ेगा आई Cache का, कि इंस्ट्रक्शन इंस्ट्रक्शन को एक्सेस करने के लिए टी एवरेज कितना आया। टी एवरेज के लिए आपको हायरार्किकल फॉर्मूला लगाना है सिर्फ इस हायरार्की, जिसमें फर्स्ट लेवल पे आई Cache है, सेकेंड लेवल पे यूनिफाइड Cache है, थर्ड लेवल पे मेन मेमोरी है। इतने हायरार्की को यूज करो, जो फॉर्मूला हमने यहां पे लिखा था ये फॉर्मूला यूज करो और average access time only instruction का निकालो। फिर अलग से डेटा एक्सेस टाइम अलग से निकलेगा। डेटा एक्सेस टाइम कितना होगा, अगर डेटा का एक्सेस टाइम निकालना है तो आप क्या करेंगे, फर्स्ट लेवल पे सिर्फ ये वाली Cache को इंक्लूड करेंगे, तो आपके पास टी एवरेज डेटा निकलेगा अलग से, जो इस हायरार्की को यूज करके निकलेगा। पहले लेवल पे ये, दूसरे पे ये, तीसरे पे ये। इनके specifications, access times, hit ratio, miss ratio सब आप एक्सेस का यूज कर सकते हो। और उसके बाद में जब ओवरऑल टी एवरेज निकालना है तो आपको देखना पड़ेगा कि कितने परसेंटेज ऑफ एक्सेस डेटा के लिए है, percentage of instruction access into T average instruction plus percentage of data access into T average data. बस ये आप सिंपल सा एप्टीट्यूड फॉर्मूला लगा के और ओवरऑल एवरेज एक्सेस टाइम निकाल सकते हो। चलिए Disk स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट। क्या होती है magnetic disk? Magnetic disk magnetic medium का स्टोरेज होता है जिसे हम सेकेंडरी मेमोरी के लिए यूज करते हैं कि अगर पावर हटा भी लिया जाए तो भी इसमें कंटेंट जो है वो स्टोर्ड रहता है। अब मैग्नेटिक Disk में ऐसे प्लेटर्स होते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ऐसे प्लेटर होते हैं, बट सिंगल नहीं, एक के ऊपर एक बहुत सारे प्लेटर्स कनेक्टेड रहते हैं, एक के ऊपर एक बहुत सारे प्लेटर्स ऐसे कनेक्टेड रहते हैं, ये रहे, है ना। और इस मैग्नेटिक मीडियम का सबसे अच्छा एडवांटेज क्या है कि ये जो प्लेटर्स हैं, इन प्लेटर्स के अबो और बिलो सरफेस जो है, दोनों ही सरफेस, दोनों ही सरफेस को हम यूज कर सकते हैं। किसके लिए? दोनों ही सरफेस को हम यूज कर सकते हैं रीड राइट के लिए। मतलब डेटा स्टोरेज इस सरफेस पे भी हो सकता है, इस सरफेस पे भी हो सकता है। तो अगर ऐसे क्वेश्चन में आपको दे रखा है कि छह या सात आपके पास अलग-अलग प्लेटर्स हैं, तो छह प्लेटर के लिए six into two twelve surfaces हो जाएंगी जहां पे आप डेटा को स्टोर कर सकते हो। ठीक है, फिर बात आती है कि मैग्नेटिक Disk को जब हम यूज करते हैं तो ये सारी प्लेटर्स जो हैं वो रोटेट होती हैं। तो इन प्लेटर्स के इंटरनली यहां पे एक स्पिंडल लगा होता है। ये स्पिंडल जो है उस पे ये सारी प्लेटर्स अटैच्ड होती हैं और ये स्पिंडल रोटेट होता है, इस तरीके से घूमता है, तो ये सारी प्लेटर्स जो हैं घूमती हैं। अंदर की तरफ स्पिंडल पे ये सारी प्लेटर्स अटैच रहती हैं। ये रहा यहाँ स्पिंडल। तो ये क्या होता है, स्पिंडल जो है इन सारी प्लेटर्स को रोटेट कराता है ताकि इसमें रीड राइट हो सके। अब रीड राइट होने के लिए हर एक सरफेस का अपना एक रीड राइट हेड पॉइंटर होता है, बहुत छोटा सा होता है, बहुत छोटा सा, बट ये बहुत जल्दी करप्ट हो जाता है, खराब हो जाता है। तो इन्हें रीड राइट हेड कहते हैं। ये जो है रीड राइट हेड है, ये रीड राइट हेड हर एक सरफेस का होता है। अगर चार सरफेस हैं, छह सरफेस हैं, तो छह रीड राइट हेड होंगे, ऊपर वाले के लिए अलग, नीचे वाले के लिए अलग। ये रीड राइट हेड इस तरीके से आर्म्स के थ्रू कनेक्टेड रहते हैं। सारी की सारी आर्म्स जो हैं वो आखिरी में यहां जाके आर्म असेंबली से कनेक्टेड रहती है। ये है आर्म्स। इनको आर्म्स क्यों कहते हैं? क्योंकि ये आपके हाथ की तरह होती है। यहां से कोहनी जिस तरीके से आपकी मुड़ जाती है ना, ऐसे ही ये आर्म्स जो है इस रीड राइट हेड को इस तरीके से आगे पीछे ले जाती है। आप देख सकते हो यहां पे ये, ये आर्म है, यहां से मुड़ सकती है। ये पूरे इस तरीके से पूरी सरफेस को कवर करने के लिए यूज में आती है। ये देखो आप यहाँ पे मुड़ी हुई है आर्म्स, है ना, तो ये रीड राइट हेड को इस तरीके से आगे पीछे मूव कराती रहती है। यहाँ पे कॉर्नर पे आप देख सकते हो ये है रीड राइट हेड एक छोटा सा, ठीक है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो, यहाँ पे है रीड राइट हेड नीचे, ठीक है। तो ये रीड राइट हेड को आर्म जो है आगे पीछे मूव कराती है, इस तरीके से इसका मूवमेंट होता है, इसीलिए इसको बोलते हैं आर्म। अब ये सारी आर्म्स एक साथ रीड राइट हेड को एक साथ आगे पीछे ले जाती हैं। अगर यहाँ पे छह सरफेसेस आपको दिख रही हैं, छह आर्म्स और छह अलग-अलग उनके रीड राइट हेड्स हैं, सारी की सारी आर्म्स एक साथ आगे मूव करती हैं, एक साथ पीछे मूव करती हैं, सारी की सारी एक साथ आगे पीछे मूव करती हैं। तो अगर ये रीड राइट हेड यहां कहीं जगह पे है तो उसी जगह पे जस्ट उसके नीचे ही रीड राइट हेड ये वाला भी रहेगा, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, इस तरीके से सारे रीड राइट हेड आगे पीछे एक तरीके से मूव करते हैं एक साथ, ठीक है। उसका फायदा ये है कि जब हम, अगर आप लोगों ने disk पढ़ी है तो आपको याद होगा, जब हम एक रीड राइट हेड को एक पर्टिकुलर ट्रैक पे रखते हैं तो नीचे वाला उसी, उसी पर्टिकुलर रेडियस के ट्रैक पे रहेगा, ताकि हम एक बार रीड राइट हेड को इस सिलेंडर पे अगर लेके गए तो फिर क्या होगा, सारे रीड राइट हेड उसी सिलेंडर पे रहेंगे, ऊपर वाला रीड राइट हेड ऊपर वाले को रीड करेगा, उसके बाद नीचे वाला, फिर ऊपर वाला, फिर नीचे वाला। इस तरीके से हम क्या करते हैं, एक बार के आर्म मूवमेंट के बाद में पूरी इतनी सारे डेटा को रीड कर पाते हैं। ये देख सकते हो आप, छोटा सा एग्जाम्पल, ये है आपके पास स्पिंडल इन बिटवीन, ये है प्लेटर्स, प्लेटर के दो सरफेसेस ऊपर और नीचे, यहाँ पे है आर्म असेंबली, ये सारी आर्म्स, और यहाँ पे रीड राइट हेड कॉर्नर पे, ठीक है। अगर disk के टॉप व्यू को आप देखें तो हम देखेंगे कि हर एक जो हमारा सरफेस है उसको ऐसे कॉन्सेंट्रिक ट्रैक्स में बांटा गया है और उन ट्रैक्स के फिर हमने बनाए हैं सेक्टर्स।
ये सेक्टर में एक ट्रैक का ये जो सेक्टर है ये सबसे छोटी यूनिट होता है जिसको डिस्क से एक बार में रीड या राइट किया जा सकता है। तो sector is the smallest unit of the disk जो कि एक बार में रीड या राइट हो सकती है। तो अगर आप थोड़ा सा ब्रॉडर वे में देखें तो ये रहा आपके पास स्पिंडल, ये रहा आपका ऊपर का सरफेस, ये एक ट्रैक, ये एक ट्रैक, ये एक ट्रैक, ये एक ट्रैक, इस तरीके से। इन ट्रैक्स को फिर आप और फर्दर डिवाइड करते हो सेक्टर्स में। हम डिस्क में स्टडी के टाइम पे क्या बोलते हैं, ये है एक छोटा सा सेक्टर, ये जो छोटे-छोटे पार्ट बन रहे हैं ये हैं सारे सेक्टर्स। सबसे छोटी यूनिट है, एक बार में रीड राइट करने के लिए सेक्टर यूज में आता है और हर एक सेक्टर ही एक्सेसिबल होता है। एक बार का एक्सेस करने पे पूरा सेक्टर एक बार का एक्सेस हो जाता है डिस्क से। तो अगर डिस्क एक्सेस करने गए तो एक बार में पूरा सेक्टर एक्सेस हो जाता है। ठीक है, अब सेक्टर की कैपेसिटी क्या होती है? सेक्टर की कैपेसिटी दो टाइप की हो सकती है, या तो होगी कांस्टेंट सेक्टर कैपेसिटी या होगी वेरिएबल सेक्टर कैपेसिटी। ये जो वेरिएबल सेक्टर कैपेसिटी वाला डिस्क है वो अब यूज होता नहीं है, तो ये यूज होता है आजकल, that is the default one जो हम यूज करते हैं और इसी के क्वेश्चन अब आते हैं एग्जाम में। इस कांस्टेंट सेक्टर कैपेसिटी को बोलने का एक और तरीका होता है कि हमारे पास वेरिएबल स्टोरेज डेंसिटी हो, स्टोरेज की डेंसिटी जो है वेरिएबल हो जाएगी, या फिर एक और तरीका है इसको बोलने का, वो होता है कांस्टेंट, किसी को पता है, एंगुलर वेलोसिटी। जो डिस्क है कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी से मूव करती है। इसको बोलने का तरीका जस्ट ऑपोजिट ऑफ दैट, अगर वेरिएबल सेक्टर कैपेसिटी है तो कांस्टेंट डेंसिटी हो जाएगी स्टोरेज की, और यहां पे एंगुलर की बजाय लीनियर वेलोसिटी कांस्टेंट होगी, कांस्टेंट लीनियर वेलोसिटी। अब इसके क्वेश्चन आपको हो सकता है टेस्ट सीरीज में यहां वहां कहीं देखने को मिल जाए, ये होता नहीं है यूज में आजकल, यही यूज होता है। Full sector means, full sector कुछ नहीं, हमारे केस में सेक्टर ये होता है एक्चुअल मैथमेटिक्स में। मैथमेटिक्स में क्या होता है ना, सेक्टर ये होता है, ये पिज्जा का स्लाइस जो दिख रहा है ना ये, बट डिस्क की स्टडी में सेक्टर का मतलब होता है ये सेक्टर ऑफ अ ट्रैक, एक ट्रैक के अंदर का। जैसे कि मैंने कहा अगर डिस्क की स्टडी देखोगे तो ये, ये नहीं है सेक्टर, हमारे मैथमेटिक्स के हिसाब से ये सेक्टर होता है, बट सेक्टर डिस्क की स्टडी में हम क्या लेते हैं, एक ट्रैक के अंदर का ही सेक्टर, ये पूरा नहीं लेते हैं, सिर्फ एक ट्रैक के अंदर का ये वाला सेक्टर लेते हैं। That is the sector within the disk study.
So sector of a track को हम क्या कहते हैं? सेक्टर ऑफ अ ट्रैक को सेक्टर कहते हैं इस disk की स्टडी में। ठीक है, अब आपको इसकी पूरी डिटेल जानने की जरूरत है नहीं, डिटेल जानना तब जब आप पहली बार पढ़ रहे हो, अभी रिवीजन कर रहे हो, रिवीजन की तरह ही देखो इसको। ठीक है, अगर आपको उसकी पूरी डिटेल जाननी है तो फिर आपको पूरा फुल लेंथ लेक्चर्स देखने पड़ेंगे। ठीक है, चलिए अब disk की कैपेसिटी कैसे निकालते हैं, हम इसी को डिफॉल्ट अगर मानते हैं तो disk की कैपेसिटी निकलेगी हमारी two into number of platters. ये आपको देगा टोटल कितनी सरफेसेस हैं आपकी disk में, हर एक प्लेटर पे दो दो surface, total surfaces into number of tracks पर सरफेस। अगर एक सरफेस पे इतने ट्रैक हैं तो टोटल disk में कितने हो जाएँगे, मल्टीप्लाई कर दो नंबर ऑफ सरफेसेस से, इतने टोटल ट्रैक हो गए। टोटल ट्रैक इतने, हर एक ट्रैक पे कुछ नंबर ऑफ सेक्टर्स हैं तो टोटल सेक्टर्स हो जाएँगे disk में इतने नंबर ऑफ सेक्टर्स पर ट्रैक से मल्टीप्लाई करने पे टोटल सेक्टर्स मिल गए। और उसके बाद हर एक सेक्टर की कैपेसिटी इसको से इसको मल्टीप्लाई कर दो तो आपको टोटल disk का कैपेसिटी मिल जाएगा। चलिए अब disk को जब हम थोड़ा और डिटेल में देखेंगे कुछ इस तरीके से दिखती है। यह है रीड राइट हेड, हर एक सरफेस का अपना रीड राइट हेड है, आर्म्स हैं, आर्म असेंबली है, बीच में स्पिंडल है, बहुत सारी प्लेटर्स हैं, ये है सेक्टर, ये ट्रैक है, उनमें छोटे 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 ढेर सारे सेक्टर्स। अब अगर स्पेसिफिक एक सेक्टर को एक्सेस करना है, मान लो ये वाले को, तो इसको एक्सेस करने में टाइम कितना लगेगा? पहले तो हमें ये रीड राइट हेड को आर्म के थ्रू मूव करना है ताकि रीड राइट हेड इस ट्रैक पे आए जिस ट्रैक पे मेरा ये टारगेट सेक्टर है। इसको मूव आगे पीछे करने के लिए जो टाइम लगता है उसे बोलते हैं seek time, S double E K. फिर जब रीड राइट हेड यहां आ गया मूव करने के बाद, उसके बाद इस स्पिंडल के थ्रू इसको रोटेट किया जाता है। इसको रोटेट करने पे थोड़ा तो टाइम लगता है, जी हाँ, कितना टाइम लगेगा? जितना टाइम लगेगा उसे कहा जाता है रोटेशनल लेटेंसी। रोटेशनल लेटेंसी लग गई। जब रीड राइट हेड के अंडर में ये टारगेट सेक्टर आ गया तो फिर उसके बाद उस सेक्टर का लगेगा ट्रांसफर का टाइम कि रीड या राइट करने में कितना टाइम लगेगा। तो टोटल टाइम कितना हो गया? Seek time plus rotational latency plus एक सेक्टर का ट्रांसफर टाइम टोटल होगा ये disk, एक disk का एक्सेस टाइम के बराबर। और अगर कोई एडिशनल डिले दे रखा है क्वेश्चन में तो वो ऐड कर देना, नहीं दे रखा है तो छोड़ देना, जीरो ले लेना। सीक टाइम क्या है? Time required to position the arm over desired track, arm को आगे पीछे मूव करने में। फिर rotational latency, time required to rotate the desired sector under the read write head. तीसरा, सेक्टर का ट्रांसफर टाइम कितना होता है? टाइम रिक्वायर्ड टू रीड और राइट वन सेक्टर। अब rotational latency, average rotational latency कितनी होती है? Disk को एक पूरा रोटेट करने में जितना टाइम लगता है उसका हाफ, एक रोटेशन का time divide by two. Transfer time कितना लगता है एक सेक्टर का? एक सेक्टर का ट्रांसफर टाइम के लिए हमें एक छोटी सी इंफॉर्मेशन यूज करनी है कि एक पूरे रोटेशन में अगर हम चाहें तो पूरा ट्रैक ट्रांसफर कर सकते हैं। एक पूरे रोटेशन में पूरा ट्रैक ट्रांसफर करेंगे तो एक छोटू से सेक्टर को ट्रांसफर करने के लिए कितना टाइम लगेगा? यहां से यहां तक अगर रोटेट किया, जितना भी टाइम लगा उसमें पूरा ट्रैक ट्रांसफर हो गया, तो एक छोटे से सेक्टर को ट्रांसफर करने के लिए कितना टाइम लगा? तो एक पूरे रोटेशन में जितना टाइम लगा उसको डिवाइड कर दो कितने सेक्टर्स हैं यहां पे उससे। तो हम लिखेंगे यहां पे वन रोटेशन का time of the disk divided by number of sectors per track. एक ट्रैक में कितने सेक्टर हैं उससे डिवाइड कर दो तो एक सेक्टर का ट्रांसफर टाइम निकल जाएगा। ठीक है, चलिए अब ये क्वेश्चन जल्दी से आप लोग सॉल्व कर लीजिए, सारी चीजें आपको निकालनी है। Number of bits required for addressing the disk. Disk को अगर एड्रेस करना है तो हर एक सेक्टर को एड्रेस लगता है। Each sector get one address, याद रखिएगा। चलो जल्दी से बता दो इसका आंसर क्या आ रहा है। करो करो जल्दी से सॉल्व करो।
चलिए, disk में 16 प्लेटर्स हैं, disk की कैपेसिटी निकालनी है, तो disk का कैपेसिटी 16 प्लेटर, हर एक प्लेटर पे दो दो सरफेस इंटू 1 के ट्रैक्स पर सरफेस इंटू 1 के सेक्टर्स पर ट्रैक इंटू टू टू थाउजेंड फोर्टी एट, मतलब टू के बाइट्स पर सेक्टर। सोलह दो की घात चार, two power four into two power one five, fifteen, twenty five, thirty six, which is sixty four gigabyte. Second वाला देखते हैं, number of bits required to address the sectors. तो पहले नंबर ऑफ सेक्टर्स निकालेंगे disk पे, number of sectors on disk निकाल लो, वो आएगा, ये कैपेसिटी माइनस कर दो इसमें से 16, इतनी सरफेस, हर एक सरफेस पे 1 के ट्रैक्स, हर एक ट्रैक पे 1 के सेक्टर्स, टू पावर ट्वेंटी फाइव सेक्टर्स आने चाहिए, दस बीस बीस और पांच पच्चीस। तो यहां पे एड्रेस के लिए हर एक सेक्टर की एड्रेसिंग के लिए 25 बिट लगनी चाहिए। थर्ड है फाइंड disk का एक्सेस टाइम। Disk का एक्सेस टाइम कैसे निकालते हैं बताओ जल्दी से। Disk का एक्सेस टाइम निकालने के लिए हमें करना है पहले तो सीक टाइम। सीक टाइम कितना है क्वेश्चन में दे रखा है 12 millisecond plus rotational latency होता है एक rotation time divide by 2 plus एक सेक्टर का ट्रांसफर टाइम, वन रोटेशन का time divide by number of sectors पर ट्रैक, number of sectors पर ट्रैक दे रखे हैं 1 के। अब एक रोटेशन का टाइम नहीं पता सर, एक रोटेशन का टाइम नहीं पता है तो कैसे निकालेंगे? रोटेशनल स्पीड दे रखी है, जी हाँ, इससे निकाल लेंगे 3000 आरपीएम से। हमें पता है 3000 रोटेशंस के लिए टाइम लगता है 1 minute, which is equal to 60 seconds, which is equal to 60,000 milliseconds. Millisecond में क्यों कन्वर्ट किया? क्योंकि दूसरे ऑप्शंस भी मिलीसेकेंड में है, इसलिए 3000 रोटेशंस के लिए उतना टाइम, तो एक रोटेशन के लिए कितना टाइम? 60,000 millisecond divided by 3000, 20 millisecond. तो 20 यहां रख दो, कितना हो जाएगा ये? 12 प्लस 10 प्लस पॉइंट जीरो टू, थाउजेंड से डिवाइड कर दो इसको 20 को, तो एक जीरो तो यहां से चली गई, हंड्रेड पॉइंट जीरो टू, तो कितना आ जाएगा ये 22.02 मिली सेकेंड। फोर्थ ऑप्शन क्या है? Disk का ट्रांसफर टाइम। Disk का ट्रांसफर रेट, Disk का ट्रांसफर रेट निकालने के लिए हमें पता है कि in one complete rotation one complete track can be transferred. एक पूरे ट्रैक को ट्रांसफर करने के लिए पूरा रोटेशन लगता है। अब एक ट्रैक पे कितना डेटा रखा हुआ है? एक ट्रैक पे वन के सेक्टर्स हैं, हर एक सेक्टर की कैपेसिटी है टू, टू किलोबाइट की। तो एक ट्रैक की कैपेसिटी जो है वो है एक किलो सेक्टर, हर एक सेक्टर का साइज है टू किलोबाइट का, विच इज टू मेगाबाइट। अब टू मेगाबाइट का डेटा आप एक पूरे रोटेशन ट्वेंटी मिली सेकेंड में ट्रांसफर कर सकते हो। तो हम लिखेंगे कि ट्वेंटी मिली सेकेंड में जो डेटा ट्रांसफर होता है वो होता है इक्वल टू टू मेगाबाइट। तो एक मिली सेकेंड में कितना? Two megabyte divided by twenty M S. अब मिली सेकेंड को आपको सेकेंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा रेट निकालने के लिए, तो एक सेकेंड में कितना? टू मेगाबाइट ट्वेंटी मिली सेकेंड को सेकेंड में कन्वर्ट करो तो लिखेंगे ten to the power minus three second. लिखोगे? छोटी वैल्यू को बड़ी वैल्यू में कन्वर्ट किया तो इधर ten to the power minus three का मल्टीप्लीकेशन, ये माइनस थ्री ऊपर गया प्लस थ्री बना, प्लस थ्री थाउजेंड इधर ऐड कर दो, है ना, थाउजेंड ऐड कर दो, two thousand divide by twenty, two thousand divide by twenty मतलब वन हंड्रेड मेगाबाइट पर सेकेंड। ये आ गया ट्रांसफर रेट। तो ये आ गया आपका चौथा आंसर। ट्रांसफर रेट अगर पूछे तो ये आप दे सकते हैं वन हंड्रेड मेगाबाइट पर सेकेंड। ठीक है, चलिए अब अगर एक से ज्यादा सेक्टर्स हमें ट्रांसफर करने हैं तो क्या करना पड़ता है? अगर एक से ज्यादा सेक्टर्स ट्रांसफर करने पड़े तो उसमें पूरा टाइम जो लगेगा वो डिपेंड करता है कि सारे सेक्टर्स हमारे सीक्वेंशियली स्टोर्ड हैं या रैंडमली। अगर सीक्वेंशियली स्टोर्ड है तो सीक टाइम और रोटेशनल लेटेंसी एक एक बार ही लगती है, बट अगर रैंडमली स्टोर्ड है तो ये दोनों भी हर बार लगती है जितने सेक्टर्स हमें ट्रांसफर करने हैं उनके लिए। तो अगर एन सेक्टर्स ट्रांसफर करने हैं और सारे के सारे सेक्टर्स जो है सीक्वेंशियल स्टोर्ड है तो फिर हमें जो टोटल टाइम लगेगा वो लगेगा एक बार का सीक टाइम प्लस एक ही बार का रोटेशनल लेटेंसी और एन टाइम्स एक सेक्टर का ट्रांसफर टाइम, क्योंकि सारे सेक्टर्स जो हैं वो सीक्वेंशियली उसी ट्रैक के अंदर हैं, तो एक ही बार सीक टाइम और एक ही बार रोटेशनल लेटेंसी लगेगी। एक बार read write head starting sector पे आ गया, उसके बाद transfer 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 और काम खत्म। बट अगर सारे सेक्टर्स रैंडमली स्टोर्ड हैं, रैंडमली है मतलब पता नहीं कहां कहां पे है, पहला सेक्टर कहां है, दूसरा कहां है, तीसरा कहां है, तो हर एक के लिए सीक भी लगेगा, रोटेशनल लेटेंसी भी लगेगी। तो अगर ऐसा केस है एन सेक्टर के लिए रैंडम का केस है, तो टोटल टाइम जो लगेगा वो लगेगा एन टाइम्स ही seek time plus rotational latency plus एक सेक्टर का ट्रांसफर टाइम। याद रखिएगा, ठीक है। चलो अब जल्दी से ये क्वेश्चन सॉल्व कर लो। ऑप्शन है ए 0.5 सेकेंड, ऑप्शन 2 बी 1.25, सी 1.5, डी 1 सेकेंड। जल्दी से बता दो। चलिए क्या है क्वेश्चन में, application loads 100 libraries at startup, loading each library requires exactly one disk access. एक लाइब्रेरी के लिए एक disk एक्सेस लगता है। The seek time of the disk to the random location is 10 millisecond, rotational speed 6000 RPM. If all 100 libraries are loaded from random locations, How long does it take to load all libraries? एक और चीज दे रखी है, time to transfer data from disk block once head has been positioned at the start sorry of the block may be neglected. मतलब ट्रांसफर टाइम नेग्लेक्ट दे रखा है। डेटा ट्रांसफर टाइम या सेक्टर ट्रांसफर टाइम आपको निग्लेक्ट करना है, जीरो लेना है, मतलब सीक टाइम और रोटेशनल लेटेंसी ही लेनी है बस। तो क्वेश्चन रैंडम एक्सेस का है, हंड्रेड टाइम एक्सेस करना है, टोटल टाइम लगेगा hundred plus seek time. Seek time कितना होगा सर? सीक टाइम है ten millisecond plus rotational latency one, rotation का time divide by two millisecond. अब एक रोटेशन का टाइम हम निकालेंगे, कैसे निकालेंगे? हमें पता है क्वेश्चन में दे रखा है सिक्स थाउजेंड आरपीएम disk का रोटेशनल स्पीड है, तो सिक्स थाउजेंड रोटेशंस का टाइम जो लगता है disk पे वो लगता है एक मिनट या फिर सिक्सटी सेकेंड्स या फिर सिक्सटी थाउजेंड मिली सेकेंड। तो एक रोटेशन का टाइम कितना होगा मिली सेकेंड में? Sixty thousand millisecond divide by six thousand, answer is ten millisecond. तो टेन मिली सेकेंड यहां रखेंगे, ये आ जाएगा hundred into ten plus five fifteen, fifteen hundred millisecond या फिर one point five second. Answer is one point five second. C option correct है। फिर हमने एक्सेस टाइम को सेव करने के लिए सिलेंडर का कंसेप्ट देखा था कि हम एक बार रीड राइट हेड को, सारे रीड राइट हेड को एक साथ पोजीशन करके यहां स्टोर कर लें, उसके बाद इस ट्रैक को पूरे ट्रांसफर कर दें, फिर सीक टाइम फिर से ना लें और नेक्स्ट वाली सरफेस के नेक्स्ट ट्रैक को ट्रांसफर कर दें, फिर इसको, फिर इसको, फिर इसको, फिर इसको, इस तरीके से हम सिलेंडर फॉर्म कर सकते हैं लॉजिकली। इससे क्या होगा? इससे यह होगा कि हमें सीक टाइम बार-बार नहीं लगेगा और एक ही सिलेंडर के अंदर सीक्वेंशियली हम पूरा डेटा रख सकते हैं इतनी सारी सरफेसेस पे मिला के। रीड राइट हेड तो हमारे पास पहुंच ही गए हैं, सीक टाइम हर में हर बार नहीं लगेगा। तो सिलेंडर से अगर हम टाइम सेव कर सकते हैं तो डेटा स्टोर होता है सिलेंडर वाइज। तो पहले सिलेंडर, फिर सिलेंडर के अंदर कौन सी सरफेस और उस सरफेस के अंदर भी कौन सा वाला सेक्टर। इसके ही कंसेप्ट के थ्रू हमारे पास एक disk एड्रेसिंग का कंसेप्ट आता है कि हम disk का एड्रेस देते हैं सी एच एस फॉर्मेट में। C is cylinder number, H उसके अंदर सरफेस नंबर और एस उसके अंदर सेक्टर नंबर।
तो अगर हमें ये सी एच एस एड्रेस दे रखा है और पूछा गया है कि ये सी एच एस एड्रेस जो है किस स्पेसिफिक सेक्टर का है, तो जो भी हमें सेक्टर पता करना है उसके लिए हमें क्या करना है, एक फॉर्मूला लगाना है, C into N C plus H into N T plus S. अब ये एन सी और एन टी क्या है सर? एन टी है number of sectors per track जो क्वेश्चन में गिवन होगा, और एन सी है number of sectors per cylinder. ये number of sectors per cylinder निकालने का भी एक फॉर्मूला होता है, NT into number of surfaces. जितनी सरफेसेस हैं disk में उसको एनटी से मल्टीप्लाई कर दो, आपको एनसी मिल जाएगा। अगर रिवर्स निकालना है तो याद है क्या करते हैं? रिवर्स अगर निकालना है कि ये सेक्टर दे रखा है और सी एच एस निकालते हैं तो कैसे करते हैं? सी अगर निकालना है तो जो भी सेक्टर नंबर दे रखा है उसको आप पहले डिवाइड करो एनसी से और इसका फ्लोर वैल्यू ले लो। फिर अगर एच निकालना है तो पहले सेक्टर को मॉड्यूलस लो एनसी से और उसके बाद इसको डिवाइड करो एनटी से और फ्लोर वैल्यू ले लो। एस निकालना है तो आखिरी वाले डिवीजन का भी मॉड्यूलस ले लो, sector modulus NC modulus NT. ये है फॉर्मूलाज जो हम पूरा डिटेल में देखे थे कि कहां से ये फॉर्मूलाज आते हैं, ठीक है। फिर ये क्वेश्चंस हमने सॉल्व किए थे 2009 के GATE क्वेश्चन है। पहले एड्रेस दे रखा है, सेक्टर पूछा है, दूसरी बार सेक्टर दे रखा है, एड्रेस पूछा है। दोनों जो हमने फॉर्मूलाज देखे हैं जल्दी से लगा दो और आंसर निकाल लो फटाफट।
बताओ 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 जल्दी से, हमारे पास है। चलिए सबसे पहले हम एनसी और एनटी निकाल लेते हैं। Number of sectors per track, 63 sectors per track. Number of sectors per cylinder, number of sectors per cylinder NP into number of surfaces. 10 platters, हर एक प्लेटर में दो सरफेस, टोटल हो जाएंगे 20 सरफेसेस, 1260। तो पहला जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर आएगा 400 into 1260 plus 16 into 63 plus 29। कितना आ जाएगा ये? 505037। कैलकुलेट करके देख लो, आ जाएगा आपको। दूसरा क्वेश्चन है 1039th सेक्टर का एड्रेस बताओ। तो हमें सी निकल-, निकलेगा 1039 डिवाइड बाय 1260 और उसकी फ्लोर वैल्यू डिवाइड करेंगे 1260 से, छोटी वैल्यू है तो जीरो बार आंसर आएगा 0, सिलेंडर नंबर 0। फिर सरफेस नंबर 1039 मॉड्यूलस बाय 1260, 1039 ही आएगा क्योंकि छोटी वैल्यू है, divided by N T 63, floor value ले लो 16 आएगा, करके देख लो आ जाएगा। फिर एस 1039 मॉड्यूलस बाय 1260 एंड मॉड्यूलस बाय 63 आपको मिलेगा 31, 0 कॉमा 16 कॉमा 31 आंसर आएगा। अब ये सिंपल मैथमेटिक्स है और कुछ भी नहीं। चलिए आपका disk और cache का फंडा खत्म हुआ। कल आखिरी टॉपिक रहेगा हमारा जिसमें हम पाइपलाइन डिस्कस करेंगे और ये पूरा coa का हमारा रिवीजन खत्म हो जाएगा। अगर आप लोग चाहते हो कि मैं और मेरी पूरी टीम आप लोगों के साथ रहें पूरे थ्रू आउट द ईयर आपकी प्रिपरेशन में, तो आपके पास अभी एक गोल्डन चांस है बहुत बड़ा डिस्काउंट पाने का अनअकैडमी प्लस आइकॉनिक सब्सक्रिप्शंस के लिए, जो कि आपको 30% का राउंड डिस्काउंट दे देगा। ये ऑफर जो है सिर्फ थर्टींथ जनवरी तक ही है। आप यूज़ करेंगे कोड VDEEP10 ताकि मैं और मेरी टीम आपको पूरा सपोर्ट दे पाएँ और आखिरी तक आपकी प्रिपरेशन में आपका साथ दे पाएँ। आप लोगों को प्लस आइकॉनिक पे बहुत सारे फीचर्स मिलेंगे, बहुत अच्छे लेक्चर्स मिलेंगे, ऑर्गेनाइज्ड और सिस्टमेटिक कंटेंट मिलेगा और मेरी पूरी टीम का सपोर्ट भी आपको मिलेगा आप ये कोड यूज़ करेंगे तो। रोद्रा लेक्चर्स भी आपके लिए अवेलेबल हैं, आप लोगों को पता ही है, जो कि बहुत बहुत आइकॉनिक लेक्चर्स हैं। ये रिकॉर्डेड लेक्चर्स आपको मिलेंगे रोद्रा CSIT अलग से अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे रिकॉर्डेड लेक्चर्स, सिर्फ रिकॉर्डेड रहेंगे, इसमें आपको सारे कोर्सेज के रिकॉर्डेड लेक्चर्स ही बस मिलेंगे इतनी प्राइसेस में। इसके लिए भी आप कोड यूज कर सकते हैं डिस्काउंट पाने के लिए वीदीप टेन। आप लोगों के लिए एक नया AIMT टेस्ट आने वाला है फिफ्टींथ ऑफ जनवरी को। अगर आप लोगों ने ऑल इंडिया मॉक टेस्ट के लिए अप्लाई नहीं किया है तो कर दो। और ये मॉक टेस्ट जो है वो आपको GATE लाइक मॉक टेस्ट होगा जिसमें आपको 65 क्वेश्चंस होंगे और फ्री टेस्ट है। इसके लिए एनरोलमेंट के लिए लिंक दे रखी है वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में, जाएं। अगर आपसे कोड पूछे फ्रीली एनरोल करने के लिए ये कोड लगा देना, कोई पैसे दिए बगैर आप इन मॉक टेस्ट को अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे लिख सकते हो। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा। इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने सारे फ्रेंड्स के साथ इस चैनल के कंटेंट को। कीप लर्निंग हैप्पीली जब तक कि आपका टारगेट अचीव नहीं हो जाता। मिलेंगे फिर आपसे अगले सेशन में, तब तक अपना ख्याल रखेंगे। हैप्पी लर्निंग, बाय बाय।